हेलो साथियों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं मेरे सभी साथी, एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देंगे फटाफट से। आप सभी को प्यारी सी गुड मॉर्निंग, सुबह की नमस्ते, सत श्री अकाल, राधे राधे मेरे दोस्तों। तो एक बार सभी साथी फटाफट से आ जाइएगा, जुड़ जाइएगा और अपने दूसरे सभी साथियों को जोड़ लीजिएगा, क्योंकि आज आप लोगों का जो सेशन है उसमें आज आप लोगों के ऊपर कंटेंट की होने वाली है बौछार। मतलब अगर मैं आज की बात करूं तो चाहे आप नोट कर लेना, आज कम से कम आप लोग यहां से ना 400 से 500 जो आप लोगों की चीजें हैं वो आप सीख करके जाओगे। मतलब कुल मिलाकर के इतना तो है कि आज आप यहां से ब्रायन लारा का रिकॉर्ड तोड़ के जाओगे। जो 400 रन का ब्रायन लारा का रिकॉर्ड है ना, वो आज आप तोड़ के जाने वाले हो यहां से, ठीक है। और जल्दी से एक बार फटाफट से, और मात्र डेढ़ घंटे के अंदर, मतलब साढ़े सात, सात बजे तक हम इस सेशन को क्या कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। तो दोस्तों डेली आप लोगों का है, जितने भी एग्जाम आप लोगों के होते हैं सभी एग्जाम्स के लिए आपका बहुत यूजफुल सेशन है, ठीक है। जितनी भी चीजें आपको यहाँ पे पढ़ाई जाती है, ठीक है, सारी एग्जाम ओरिएंटेड है, ठीक है। बातें भी होंगी तो वो भी एग्जाम ओरिएंटेड ही होंगी। दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो ये आप लोगों का शेड्यूल है। सुबह साढ़े पांच बजे हम पढ़ते हैं करंट अफेयर को, ठीक है, जो कि आप लोग अभी देख ही रहे हो। और रात को आठ बजे जीके, जिसको जीके में दिक्कत है ना और प्लस कोर्स में भी ज्वाइन नहीं किया, तो दोस्तों रात को आठ बजे यहां पर आके आप पढ़ लिया करो, ठीक है। काफी चीजें यहां से कवर हो जाती हैं आप लोगों की। उसके बाद आप लोगों का Unacademy की ऐप है, इसको आप डाउनलोड कर लो। आज Unacademy की ऐप पर भी बहुत सारी चीजें होने वाली हैं। मतलब ये मान के चलिएगा कि आज आप पूरे दिन में कम से कम भी तो नहीं, आज आप पूरे दिन में आप इतना खुद से रिवाइज नहीं कर सकते, आज आप पूरे दिन में कम से कम एक हजार से डेढ़ हजार चीजों को सीखोगे। एक हजार से डेढ़ हजार वन लाइनर पॉइंटर आज आप लोग के बन जाएंगे अगर आप लोगों ने सारी चीजें पढ़ ली। सुबह साढ़े सात बजे तीस करंट अफेयर के क्वेश्चन हम बेहतरीन तरीके से, तीस का मतलब होता है एक सौ बीस, ओके दोस्तों बारह बजे हम क्या करने वाले हैं, जीके जीएस का टेस्ट करेंगे, चालीस क्वेश्चन इसके अंदर करेंगे और चार ऑप्शन होंगे, तो एक सौ साठ का मामला यहां पर रखा जाएगा। और दोस्तों स्टैटिक जीके में पचास एमसीक्यू आप लोगों के अलग होंगे और थर्टी बुक्स आप लोगों की जो पुरानी वाली बुक्स हैं वो आज आप लोगों की अलग होंगी। तो आज हम यहां पर ये सब करने वाले हैं। Unacademy की ऐप से जुड़ जाना, जीसी टेन आप लोगों को सबसे पहले ऐप को डाउनलोड कर लेना, SSC एग्जाम आप लोगों का Gaurav Chaudhary सर्च कर लेना, और दोस्तों कोड क्या है आप लोगों का, GC10 है, जब वो फ्री क्लास के लिए कोड मांगेगा, ठीक है। ये बैच है दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर भी आज मैं आप लोगों को काफी चीजें कराने वाला हूं। हमारी हेरिटेज साइट्स की डिटेलिंग चल रही है यहाँ पर, एंशिएंट हिस्ट्री हमारी चल रही है और स्टैटिक जीके के एमसीक्यू चल रहे हैं। ये तीन बजे का बैच है। जिन सभी साथियों ने अभी तक इस बैच को ज्वाइन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस बैच को ज्वाइन कर लें। ये तीन बजे आप लोगों का होता है, तीन बजे से पांच बजे तक काफी सारी चीजें इसके अंदर आप लोगों की कराई जा रही हैं। चलिएगा, तो ये सारा का सारा है। अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है GC10 code के साथ में 12 महीने, 6 महीने, 3 महीने, 24 महीने, ये आप लोगों के लिए अवेलेबल है। और अभी एक साल पर 6 महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री है आपका। और सीईटी और प्लस Bank अगर हम बात करेंगे तो आप लोगों का क्या है, इन दोनों का भी कॉम्बो आप लोगों को मिल जाएगा GC10 code आपको लगा करके। दोस्तों अगर हम बात करेंगे आप लोगों से तो यहाँ पर अभी आईबीपीएस क्लर्क का नोटिफिकेशन आया था, लेकिन जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसने उस पर रोक लगा दी है कुछ टाइम के लिए। कुछ लैंग्वेज का पंगा था, क्योंकि वो जो था पेपर अभी आपका हिंदी इंग्लिश केवल दो ही लैंग्वेजों में था, तो उसमें कुछ लैंग्वेज का पंगा भी मैंने डिटेल में पढ़ा नहीं है, बता दूंगा मैं आपको। और दोस्तों इसमें आपकी सारी लाइव क्विज वगैरह होती है, और बाकी अगर आप किसी और एग्जाम से भी जुड़ना चाहते हैं तो आप GC10 के साथ में जा सकते हैं। चलिएगा सेशन को शुरू किया जाए, और शुरू करने के साथ ही मेरे सभी विद्यार्थीगण, प्रिय विद्यार्थी कैसे हैं, साढ़े पांच बजे ना उठ के आ जाया करो। देखो अगर लेट करोगे ना, थोड़ा और सो लेता हूं, थोड़ा और सो लेता हूं, कुछ नहीं रखा। मैं सवा पांच बजे से घूम रहा होता हूं, ठीक है, कि यार अब चलो अब शुरू कर देता हूं, ठीक है अब शुरू कर देता हूं। आप बोलोगे सर आओ आए तो फिर भी दो मिनट बाद लेट ही, तो मैं देख रहा होता हूं यहाँ पे कितने बच्चे हैं, ठीक है, आप ही नहीं आ रहे होते साढ़े पांच बजे, तो साढ़े पांच बजे आ जाया करो एग्जैक्टली, ठीक है। मैं बिल्कुल रेडी रहता हूं, बस मुझे क्लिक करना होता है साढ़े पांच बजे, ठीक है। चलिएगा सेशन को शुरू करेंगे। ये आप लोगों की और हमारी बातें थी, अब हम चलते हैं आगे। विद्यार्थी जीवन में छोटी छोटी आदतें हमारे जीवन में बड़ा फर्क पैदा कर देती है, ये बिल्कुल सही बात है आप लोगों की। जब मैं भी विद्यार्थी था, इवन आज भी मैं विद्यार्थी ही हूं, क्योंकि मैं भी पढ़ता ही हूं आज की डेट में। तो मेरे दोस्तों क्या है, जो हमारी छोटी छोटी चीजें होंगी ना, जो हमारी छोटी छोटी हैबिट होंगी, वो एक बहुत बड़ा गैप मेरे दोस्तों क्रिएट कर सकती हैं। अब वो आदतें अगर अच्छी हैं तो आपको अच्छे की तरफ ले जाएंगी, अगर वो आदतें बुरी हैं तो वो धीरे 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 आपको बुरे की तरफ लेके जाएंगी। और ये खुद के आपके एक्सपीरियंस होंगे इसमें, और मुझे ज्यादा कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों ये सारी चीजें हैं। तो गुड मॉर्निंग से मेरे सभी, गुड मॉर्निंग है मेरे प्यारे टॉपर्स को, सभी को सुबह की नमस्ते, सत श्री अकाल, राधे राधे मेरे दोस्तों। चलिएगा शुरू करते हैं सेशन को। 14 जुलाई है आज, 14 जुलाई से जुड़ी जितनी भी खबरें हैं आज हम उनको पढ़ने वाले हैं, डिटेल में हर चीज को पढ़ेंगे। और दोस्तों शानदार शुरुआत के लिए तैयार हो जाइएगा। सबसे पहले आप लोगों का होमवर्क था जो आपने नहीं किया है, आज आप ही इसको करोगे वापस से, ठीक है। तो दोस्तों ये पहला क्वेश्चन 13 जुलाई का था, 14 जुलाई का होमवर्क इसके बाद में होगा। इसका होमवर्क करो। डिजिटल इंडिया कब कंप्लीट की अपने 6 साल, तो मतलब लॉन्च कब हुआ था, आराम से बता सकते हो। दोस्तों इंडियन नेवी शिप जो आप लोग का साउथ कोरिया के साथ में कौन सा है, बताओ। इस क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाए आप लोग, आईएनएस किल्टन। पिछले क्वेश्चन का आंसर 1 जुलाई 2015। दोस्तों एलआईसी के सीईओ का नाम वो आपसे पूछ रहा है, आप एमआर कुमार बता रहे हो, एमआर कुमार चेयरमैन है, मैं आपको बता चुका हूं दोस्तों। यहां पर क्या बनेगा आपका, सिद्धार्थ मोहंती बनेगा। वैसे मैं क्यों बता रहा हूं, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट तो करते नहीं हो। दोस्तों ये जो बंदा है जिसने 400 मीटर का बाधा दौड़ का रिकॉर्ड तोड़ा है, ये नॉर्वे से बिलोंग करता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो 500 मिलियन का जो ऋण दिया है वो आप लोगों का वर्ल्ड Bank ने दिया है, सभी लोग जानते हैं। और एशिया का जो लॉन्गेस्ट है वो आपका इंदौर के अंदर है। चलिएगा, ठीक है। होमवर्क को थोड़ा डिटेल में किया करो, ये सब मैंने आपको पढ़ा रखा है इसलिए मैं इसकी डिटेलिंग में नहीं जाता। आज की जो न्यूज है उन न्यूज को देखेंगे, बहुत सारी चीजें सीखेंगे और कई सारे स्टेट्स को आज हम घूमने वाले हैं, ठीक है। तो चलिएगा, सभी को मेरी आवाज क्लियर है तो एक बार जल्दी से बता दीजिएगा। ओके दोस्तों, चलिए अब यहाँ पे दो तीन चीजें हैं जो हमें समझनी है और समझानी है, इसके अंदर क्या है एक बार देख लीजिएगा दोस्तों। एक आप लोगों के पत्रकार हैं, ठीक है, एक आप लोगों के पत्रकार हैं एन एन पिल्लई, ठीक है। तो पत्रकार का नाम क्या है, एन एन पिल्लई, आपके सामने चेयर पर बैठे भी हुए हैं। और अगर हम बात करेंगे अवार्ड्स कैटेगरी में, इनको मैं आज पढ़ा रहा हूं, तो दोस्तों इनको बीकेएस अवार्ड मिला है, बीकेएस लिटरेसी अवार्ड मिला है। तो बीकेएस क्या है आप लोगों का, बहरीन मेरे दोस्तों केरल आपका समाजम, मतलब आप लोगों का जो ये बीकेएस अवार्ड है ये इनको क्यों मिला है, तो दोस्तों मलयालम, मलयालम लैंग्वेज के उत्थान के लिए, मलयालम लैंग्वेज में अच्छी अच्छी चीजें मेरे दोस्तों लिखने के लिए इनको ये लिटरेसी अवार्ड यहां पर दिया गया है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, एक नंबर का क्वेश्चन है कि जो बीकेएस अवार्ड है आप लोगों का, बीकेएस लिटरेसी अवार्ड मेरे दोस्तों ये किसको मिला है, एन एन पिल्लई को मिला है। एन एन पिल्लई मेरे दोस्तों जर्नलिस्ट के साथ में आप लोगों के लेखक भी हैं। और अगर मैं आपको यहां पे बात कर दूं तो ये कौन सी लैंग्वेज, तो यहां पर आप लोगों की जो लैंग्वेज आ जाती है मल, मलयालम आप लोगों की जो लैंग्वेज है वो यहां पर आ जाती है, ठीक है। अब दो से तीन बातें यहां पर और सीखेंगे, ये तो आप लोगों को क्लियर हो गया। और दोस्तों बहरीन, अब यहां पे जो बहरीन है बिल्कुल सही आप लोगों ने समझा, ये वही बहरीन, हिंदी में पढ़ें तो बहरीन और इंग्लिश में पढ़ें तो बहरीन, ये वही है जिसके बारे में आप सोच रहे हो। तो सबसे पहले हम इस बहरीन के बारे में पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों ध्यान से समझ लीजिएगा, ये बहरीन है, इसकी कैपिटल क्या है? मनामा है। क्या है इसकी कैपिटल? मनामा है। और दूसरी न्यूज क्या निकल करके आती है कि जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स है आप लोगों की, उसके विनर का नाम क्या है? उसके विनर का नाम लुइस हैमिल्टन है। क्या है दोस्तों? लुइस हैमिल्टन है। यूं तो बहरीन के बारे में बहुत कुछ है, लेकिन जो अभी चर्चाओं में है उसी पे हम फोकस रखेंगे, ठीक है। तो एक आप लोगों को क्या क्या, एन एन पिल्लई, ये आपके मलयालम के हो गए दोस्तों, बीकेएस लिटरेसी अवार्ड इनको मिला है। ये चीज बस आपको ध्यान में रखनी है और कुछ आप लोगों ने याद नहीं रखना है इसके अंदर। और दोस्तों बहरीन की कैपिटल क्या है? मनामा है। और जो जीपी आप लोग की ग्रैंड प्रिक्स है फॉर्मूला वन, उसको जीतने वाले लुइस हैमिल्टन है 2021 की। अब दोस्तों मैं आप लोगों को जुलाई के अंदर जो दूसरे अन्य अवार्ड मिले हैं, जुलाई महीने के अंदर जो दूसरे अन्य अवार्ड मिले हैं, एक नजर उन पे मार लेते हैं। तो यहां पर आप लोगों के लिए क्या है, जो उड़िया पोएट है राजेंद्र किशोर पांडा, जो उड़िया पोएट हैं, मतलब उड़िया लैंग्वेज के जो पोएट हैं राजेंद्र किशोर पांडा, इन्होंने कौन सा जीता है? इन्होंने जीता है कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार। याद आया कुछ आप लोगों को? मैं करा चुका हूं। तो जो कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार है उसके विजेता कौन है? उसके विजेता मेरे दोस्तों राजेंद्र आप लोगों के हैं। ध्यान रखिएगा, राजेंद्र कौन सी लैंग्वेज के पोएट हैं? तो ये उड़िया लैंग्वेज के पोएट हैं, इसको ध्यान रखिएगा। एक, एक अब आपको अवार्ड हो गया। दूसरा अवार्ड जो जुलाई महीने में मेरे दोस्तों मिला था, यहां पर देखिएगा, इन्वेस्ट इंडिया ने सबसे नवीन निवेश समर्थन एजेंसी 2021 का मेरे दोस्तों पुरस्कार जीता। अगर कोई आपसे यह पूछने लगा कि most innovative investment promotion agency का जो अवार्ड है वो किसको दिया गया है, अगर कोई आपसे पूछने लगा कि मोस्ट इनोवेटिव, मोस्ट इनोवेटिव मतलब सबसे ज्यादा जो नवाचार में न, सबसे ज्यादा मेरे दोस्तों जो नवाचारी आप लोगों की इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी है उसमें मेरे दोस्तों किसने जीता है, तो इन्वेस्ट इंडिया ने जीता है। यह भी जुलाई का अवार्ड है, याद रख लीजिएगा। दोस्तों आगे बात करते हैं तो जो कोरियन एयर है, आपको पढ़ाया था मैंने, कोरियन एयर ने विमानन उद्योग में सबसे प्रतिष्ठित सम्मानों में से एक air transport world 2021 airline of the year के विजेता की घोषणा की गई। मतलब जो एयरलाइन ऑफ द ईयर का अवार्ड है वो इस बार किसको मिला था? कोरियन को मिला था, कोरियन एयरलाइंस को मिला था। ये अवार्ड भी हमने पढ़ा था दोस्तों। और हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर का नाम क्या है? नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है हमारे, क्या उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है? कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा फटाफट से, ठीक है।
अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, भारतीय अर्थशास्त्री नाम मेरे दोस्तों क्या है? कौशिक बसु है। कौशिक बसु को अर्थशास्त्र के लिए आप लोगों का कौन सा अवार्ड मिला है? तो मैंने आपको बताया था मेरे दोस्तों, इनको मिला है हमबोल्ट रिसर्च अवार्ड, ठीक है, इनको हमबोल्ट रिसर्च अवार्ड मिला है। ये भी हमने पढ़ा था, बस एक रिवीजन हमारा हो गया। तो हमबोल्ट रिसर्च अवार्ड किसको? कौशिक बसु को। ये आपके इकोनॉमिस्ट हैं। और दोस्तों अगला जो आप लोगों का लास्ट अवार्ड है, जो जुलाई का अवार्ड है, तो मैंने बताया था आपको नेशनल स्पेलिंग बी कंपटीशन में, नेशनल स्पेलिंग बी कंपटीशन में अफ्रीकन अमेरिकन थी हमारी जेड ए गार्डे, जाइला अवंत गार्डे। तो जो जाइला अवंत गार्डे, इनको मेरे दोस्तों ये अवार्ड मिला है। ये चीजें बस आपको ध्यान में रखनी है, आपको कुछ भी याद नहीं करना, ये ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगी। क्लियर है भाई? मैंने जुलाई के सारे अवार्ड आपको एक साथ करवा दिए हैं ताकि अब तक जितने भी अवार्ड हैं वो आपको याद हो जाएं, ठीक है। चलिएगा आगे दोस्तों बात करेंगे तो बैडमिंटन विश्व जो आप लोगों का चैंपियनशिप है उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या क्या दे रखा है, स्पोर्ट्स से आप लोगों की न्यूज है। यहां पर है हमारा प्यारा भारत इंडिया, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, और ये है दोस्तों वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप। क्या है मेरे दोस्तों? वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप, ठीक है। तो वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 को कौन सी कंट्री होस्ट करने जा रही है? तो मेरे दोस्तों यहां पर होस्ट करने जा रही है इंडिया। ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, इसको जरूर याद रखिएगा। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि बैडमिंटन के दो प्लेयर का नाम हमेशा याद रखिएगा, पेपर में जरूर पूछा जाएगा आप लोगों से, वो कौन कौन से हैं। एक प्लेयर का नाम है चिराग, इस बार भी पूछा गया था, और एक है मेरे दोस्तों सात्विक, ठीक है। तो ये जो आप लोगों के प्लेयर हैं दोनों के दोनों, पिछले साल इनको बैडमिंटन में क्या दिया गया था? इनको बैडमिंटन के लिए पिछले बार अर्जुन अवार्ड से नवाजा गया था, और आए दिन स्टेटमेंट भी इनकी आती रहती है। तो दोस्तों यहां पर क्वेश्चन तो आपको पता लगा कि जो वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप है 2026 उसको होस्ट कौन कर रहा है, तो उसको होस्ट करेगा अपना प्यारा भारत। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब चलिएगा यहां पे थोड़ी सी चीजों पे नजर डाल लेते हैं जो अभी आपके अपकमिंग या एक दो अभी हाल फिलहाल में हुए इवेंट है। तो सबसे पहले आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप ये कहां पर हुई थी? आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप साउथहैम्पटन आपकी यूके में हुई थी। न्यूजीलैंड और भारत के बीच में मैच खेला गया था जिसमें न्यूजीलैंड विजेता घोषित किया गया, ठीक है।
दोस्तों पुरुष का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है अगर हम बात करेंगे तो ये सातवें नंबर का था, ठीक है। तो पुरुष का जो सातवां टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो यूएई में हो रहा है। पहले इंडिया में हो रहा था लेकिन उसको शिफ्ट कहां कर दिया गया, यूएई में शिफ्ट कर दिया गया। दोस्तों अगर हम बोलेंगे 2022 में जो पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप था आप लोगों का, मतलब मेंस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप था आप लोगों का, ये ऑस्ट्रेलिया में होगा और ये आठवें नंबर का है, तो इसको भी आप लोगों ने ध्यान रखना है। चलिएगा उसके बाद दोस्तों वुमेन्स वर्ल्ड कप की बात करते हैं, मतलब जो महिला विश्व कप होगा, महिला विश्व कप मेरे दोस्तों कौन सा, महिला विश्व कप ओडीआई वाला, 50 ओवर वाला। अगर किसी विश्व कप के साथ में टेस्ट नहीं लिखा है, टी ट्वेंटी नहीं लिखा है, तो समझ लीजिएगा कि वो 50 ओवर वाला है। तो 50 ओवर वाला जो महिला का मेरे दोस्तों होगा वो कहां पर होगा, न्यूजीलैंड में होगा, 2022 में होगा। जबकि पुरुषों का कहां पर होगा, भारत में होगा, 2023 में होगा। कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। दोस्तों अगर मैं अंडर 19 वर्ल्ड कप की बात करूं तो जो अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप है आप लोगों का जो 2022 में होगा वो कहां होगा, वेस्ट इंडीज में होगा। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और जबकि वुमेन्स टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो होगा वो साउथ अफ्रीका में होगा। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। बच्चे सोचेंगे कि सर ये तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो दोस्त अभी भी कैसे कंफ्यूज होते हो इतना पढ़ाने के बाद में, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये मैंने आपको पढ़ा है ओडीआई वर्ल्ड कप, ठीक है, और ये मैंने पढ़ा है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। आ जाओ देख लो एक बार फटाफट से ताकि कंफ्यूजन ना हो। देखो लिखे लिखाए में तो हो जाते हो कंफ्यूजन, जब अपने हाथ से लिखेंगे तो कैसे कंफ्यूज होंगे। तो दोस्तों ओडीआई वर्ल्ड कप सबसे पहले, तो सबसे पहले ओडीआई वर्ल्ड कप हम मेंस की बात करते हैं, याद रखिएगा। तो ये होगा 2023 में, और ये कहां पर होगा, अपने प्यारे भारत में होगा, इसमें कोई शंका नहीं होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं वुमेन्स वर्ल्ड कप की। तो जो वुमेन्स वर्ल्ड कप है ये 2022 में होगा दोस्तों, और ये कहां होगा, ये न्यूजीलैंड में होगा। इसमें कोई डाउट है आपको तो मुझे बता दें। एक और चीज मैं आपको बता दूं, 2023 के बाद जब विश्व कप होगा 2027 वाला, तो मेरे दोस्तों यहां से 14 टीमें भाग लेंगी। कितनी टीमें भाग लेंगी? 14 टीमें भाग लेंगी। अब हम बात करते हैं टी ट्वेंटी की, तो 2021 जो है वो यूएई में हो रहा है, इंडिया से उड़ करके सीधा यूएई पहुंच गया। दोस्तों 2022 में अगर आप लोगों से बोला जाएगा तो ये कहां होगा? ऑस्ट्रेलिया के अंदर होगा, ठीक है। और दोस्तों ये भी ध्यान रखना है, जब ये 2024 में होगा, अभी वेन्यू डिसाइडेड नहीं है, तो ये मेरे दोस्तों कितनी टीमें भाग लेंगी इसमें? इसमें 20 टीमें भाग लेंगी। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर कोई आपसे ये पूछने लगे कि सर जी जो वुमेन है उनका टी ट्वेंटी मेरे दोस्तों कहां पर होगा? उनका टी ट्वेंटी होगा साउथ अफ्रीका में। ये सारी चीजें क्रिकेट की थी, इनको जरूर ध्यान रखिएगा। एक ना एक प्रश्न आपके पेपर में जरूर ही टपक जाएगा, याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो बैडमिंटन चैंपियनशिप कहां पर हो रही है आप लोगों की 2026 वाली? तो दोस्तों 2026 वाली बैडमिंटन चैंपियनशिप हो रही है इंडिया के अंदर। अच्छा, आप लोगों ने नाम सुना होगा बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का, ठीक है। तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का जब आपने नाम सुना होगा तो साथियों इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो इसका हेडक्वार्टर है कुआलालंपुर में। कहां पर है? कुआलालंपुर में इसका हेडक्वार्टर है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है जो कि इंपॉर्टेंट है, मार्क कर दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा, ये है, ये चीज आपको ध्यान में रखेंगे। नहीं टी ट्वेंटी क्या, क्रिकेट ही बहुत कम कंट्री खेलती है। अगर देखा जाए तो वो लीग चलती रहती है, वो अभी शुरू हुआ है, लेकिन बहुत कम कंट्री है जो क्रिकेट खेलती है, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं दोस्तों फटाफट से। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाएंगे तो दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स सुन लीजिएगा। जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है आप लोगों के, वो मेरे दोस्तों हरियाणा में होने वाले थे। तो अब ये नवंबर से सुनिएगा, ये जो नवंबर 2021 में होने वाले थे ये पोस्टपोन हो गए हैं और ये पहुंच गए हैं फरवरी 2022 में। ओके साथियों, तो ये आपके पोस्टपोन हो गए हैं, फरवरी 2022 में आप लोगों के ये पहुंच चुके हैं। अब ध्यान से दो तीन चीजें आपको समझनी है। अब मैं डेली आपको क्या कराऊंगा, जैसे आज मैंने क्रिकेट के सारे वेन्यू आपको बता दिए, कल मैं आपको जो है ओलंपिक के वेन्यू, हालांकि आपको पता ही है, या फिर कॉमनवेल्थ के वेन्यू, तो एक एक गेम के वेन्यू डेली मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा, बता मैंने सारे रखे हैं, ठीक है। तो दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स है। अब जब खेलो इंडिया यूथ गेम्स के बारे में बात आएगी, ये कहां पर हो रहे हैं? हरियाणा में हो रहे हैं, तो इनके बारे में थोड़ी सी चीजें जान लीजिएगा। जब भी हम बात करते हैं खेलो इंडिया की, ठीक है, तो ये क्या है दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ठीक है। तो खेलो इंडिया के अंदर कौन कौन से गेम होते हैं?
एक होते हैं यूथ गेम्स, ठीक है। तो यूथ गेम्स का इस बार कौन सा संस्करण है? यूथ गेम्स का इस बार चौथा संस्करण है जो आप लोग के खेलो इंडिया के अंडर होते हैं। अच्छा, पहला संस्करण कहां हुआ था? तो पहला संस्करण हुआ था नई दिल्ली में, आप लोगों को याद होगा। अच्छा, दूसरा संस्करण कहां पर था? तो दूसरा था आप लोगों का पुणे में। तीसरा कहां पर था? तो तीसरा था गुवाहाटी में। और चौथा कहां पर होगा? हरियाणा नई दिल्ली में होगा, ठीक है। तो हरियाणा के पंचकुला में ये यूथ गेम्स के सारे वेन्यू हैं जो मैंने आपको बता दिए। पहला नई दिल्ली हुआ था, दूसरा पुणे, तीसरा गुवाहाटी और चौथा हरियाणा के पंचकुला में होगा। अच्छा, अगर इसी में मैं यूनिवर्सिटी गेम्स पर आ जाऊं, अगर कोई आपसे ये पूछने लगे कि खेलो इंडिया के यूनिवर्सिटी गेम्स, तो दोस्तों खेलो इंडिया का जो यूनिवर्सिटी गेम्स था, पहला वाला कहां हुआ था? पहला वाला हुआ था उड़ीसा में। कहां पर हुआ था? उड़ीसा में। और दूसरा कहां पर हो रहा है? तो दूसरा हो रहा है कर्नाटक के अंदर, ठीक है। तो ये आप लोगों के यूथ गेम्स के बारे में, यूनिवर्सिटी गेम्स के बारे में था जो मैंने आपको बताए। दोस्तों अगर हम इसी के विंटर गेम्स के बारे में बात करेंगे, किसके बारे में? विंटर गेम्स के बारे में। तो विंटर गेम्स जो पहला एडिशन था वो लेह में और गुलमर्ग में हुआ था। कहां पर हुआ था? लेह में और गुलमर्ग में। और जो दूसरा एडिशन है वो मेरे दोस्तों गुलमर्ग में हुआ, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है खेलो इंडिया से रिलेटेड। हमारे जो नए स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं उनका नाम है दोस्तों अनुराग ठाकुर। क्या नाम है? अनुराग ठाकुर। ये हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं। और ये कहां से सांसद हैं? तो ये हिमाचल प्रदेश हमीरपुर से, हिमाचल प्रदेश हमीरपुर से ये मेरे दोस्तों सांसद हैं। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद इनके पास और कौन सा मंत्रालय है? तो मेरे दोस्तों इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, सूचना एवं प्रसारण भी अनुराग ठाकुर के पास है। एक आप लोगों ने नाम बहुत सुना होगा स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का। तो जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, अगर हम उसके बारे में चर्चा करेंगे तो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के हेड का नाम क्या है? संदीप प्रधान है, ठीक है। चलिएगा अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। दीपक काबरा, नाम जरूर याद रखिएगा। कल आप लोगों ने एक नाम पढ़ा था, ठीक है, पवन सिंह का नाम पढ़ा था। आज हम दीपक काबरा का नाम पढ़ रहे हैं। तो दीपक काबरा क्या है? पहले इंडियन जिम्नास्टिक है मेरे दोस्तों, जो आप लोगों के कहां पर ओलंपिक में जज बन के जा रहे हैं। तो जिम्नास्टिक की तरफ से पहले मेरे दोस्तों क्या है, आप लोगों के ये दीपक काबरा पहले जिम्नास्टिक हैं जो जज बन के जा रहे हैं। जबकि अगर हम पवन सिंह के बारे में बात करेंगे, किसके बारे में? पवन सिंह। तो पवन सिंह भी मेरे दोस्तों पहले ऐसे हैं जो शूटिंग में जज बन के जा रहे हैं। किसमें? शूटिंग में। तो कोई अगर आपसे ये पूछने लगे कि जो ये ओलंपिक है, जो कि 32वें नंबर का ओलंपिक है, टोक्यो में आप लोगों का हो रहा है, तो जिम्नास्टिक में कौन जज बन करके जा रहे हैं? तो दीपक काबरा है। और जबकि शूटिंग में कौन है? तो शूटिंग में आप लोगों के पवन सिंह है। ये कल मैंने आप लोगों को बात बताई थी पवन सिंह वाली, आज मैं दीपक काबरा वाली आपको बता रहा हूं, ठीक है।
दोस्तों 32वें नंबर का ओलंपिक कहां पे? टोक्यो में हो रहा है। अगर हम पूछें कि भैया इंटरनेशनल ओलंपिक डे कब मनाया जाता है, तो आप लोग बड़ी आसानी से बता सकते हो कि 23 जून को इंटरनेशनल ओलंपिक डे हम मनाते हैं। पहली बार कब मनाया गया था? 1948 में पहली बार हमने इंटरनेशनल ओलंपिक डे को आप लोगों का मनाया था। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर दोस्तों हम यहां पर चर्चा करेंगे तो ये सारी की सारी चीजें हैं जो आप लोगों को मिल रही हैं। इसके बाद नॉर्मली अगर मैं आप लोगों से पूछने लगूं क्या कि भैया जो हमारे इंटरनेशनल ओलंपिक है या फिर जो हमारी ओलंपिक कमेटी है, तो वो आप लोगों का मेरे दोस्तों क्या कर दूंगा यहां पर उसके हेड कौन है, तो उसके हेड है थॉमस बैक। ये चीज आपको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलेंगे दोस्तों। अगर हम बात करेंगे in men's category New Zealand opener, सुन लीजिएगा ध्यान से। एक आपने देखा होगा कि जो प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड मिलता है, क्या मिलता है? प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड मिलता है। तो ये जून 2021 के लिए, किसके लिए मेरे दोस्तों? जून 2021 के लिए आप लोगों का किसको मिला? तो जो प्लेयर ऑफ द मंथ का अवार्ड है जून 2021 के लिए न्यूजीलैंड के ओपनर हैं डिवॉन कॉनवे, इनको मिला है। तो क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि जून मंथ के लिए जो बीसीसीआई का मेरे दोस्तों किसको मिला है प्लेयर ऑफ द मंथ, तो ये मिला है आपका डीसी को, डिवॉन कॉनवे को, न्यूजीलैंड से बिलोंग करते हैं, ये जरूर याद रखना, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है। अगर हम इसी कैटेगरी में आगे पढ़ेंगे तो सबसे पहले आपको मिलेगा कि ऋषभ पंत को सबसे पहले मिला था जनवरी महीने का, उसके बाद रविचंद्रन अश्विन को मिला था फरवरी महीने का, उसके बाद भुवनेश्वर कुमार को मिला था मेरे दोस्तों मार्च महीने का, फिर मेरे दोस्तों बाबर आजम को मिला था अप्रैल महीने का, और जो फिर मुशफिकुर रहीम है बांग्लादेश के, इनको मिला था मई महीने का, और इस बार डिवॉन को मिला है किसका मेरे दोस्तों आप लोगों का जून महीने का। तो कोई अगर आपसे पूछना चाहे तो आप किसी भी महीने का बता सकते हैं, चाहे वो जनवरी है, फरवरी है, मार्च है, अप्रैल है या मई है, इन सभी चीजों को याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं, इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसमें कोई डाउट है तो आप लोग जल्दी से बताएंगे फटाफट से। ये सारी की सारी चीजें हैं। अगले क्वेश्चन पर आ जाइएगा। तो यहां पर अगर हम बात करेंगे वुमेन को, तो वुमेन कैटेगरी में भी पूछा जा सकता है, पेपर में पूछा भी जा चुका है आप लोगों का। तो यहां पर मैं आप लोगों को बता दूं जो प्लेयर ऑफ द मंथ है किसमें मेरे दोस्तों, वुमेन कैटेगरी में जून महीने के लिए ये मिला है सोफी को। किसको मिला है दोस्तों? सोफी को मिला है। ये कहां की है? इंग्लैंड की है। तो इंग्लैंड की सोफी को मिला है और न्यूजीलैंड के डिवॉन को मिला है। ये दोनों चीजें आपको ध्यान में रखनी है जून महीने के लिए। जबकि अगर हम महिलाओं की बात करेंगे तो दोस्तों सबसे पहले किसको मिला था? तो सबसे पहले आप लोगों की शबनम इस्माइल को मिला था, उसके बाद मेरे दोस्तों आपकी तन्मय थी, उसके बाद आप लोगों की लिजले ली थी मेरे दोस्तों, उसके बाद एलिसा हेली थी, उसके बाद मेरे दोस्तों कैंथी ब्राइस, ये कैंथी ब्राइस का जरूर याद रखना, मई वाला जरूर याद रखना है, क्योंकि मई वाला जो मिला था वो स्कॉटलैंड की महिला थी जिनको मिला था कैंथी ब्राइस को, और इस बार मिला है सोफी को। ये चीजें आप लोगों ने क्या रखनी है, ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिएगा, तो यहां पर आपको बस जो याद रखना है, एक तो मई का जरूर याद रखना है और एक लेटेस्ट वाला जरूर याद रखना है, यहां पर आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे, सारी चीजें क्लियर हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो इसमें जो भी आप लोगों की सारी चीजें हैं, अगर कोई डाउट इसके अंदर होगा तो मुझे बता देंगे। अब क्वेश्चन थोड़ा सा निकल करके आता है याक का, ठीक है। तो यहां पर अगर हम याक के बारे में पढ़ेंगे तो याक में क्या है सुन लीजिएगा। अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के पश्चिम कामेंग जिले में याक पर राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र ने हिमालय याक का बीमा करने के लिए राष्ट्रीय बीमा कंपनी लिमिटेड के साथ में करार किया है। सुन लीजिएगा, जो हमारा national research centre on yak है, कहां पर है ये? वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट जो आपका दिरंग में पड़ता है, कहां पर? अरुणाचल प्रदेश में, वहां पे है। तो एक क्वेश्चन तो यहीं से तैयार हो गया कि national research centre on yak ये कहां पर है? तो national research centre on yak ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर है। ये चीज आपको जरूर याद रखनी है। दोस्तों इसने टाई अप किया है किसके साथ में? नेशनल इंश्योरेंस कंपनी के साथ में। क्या करने के लिए? जो हिमालयन याक है आप लोगों का, उसका मेरे दोस्तों इंश्योरेंस करवाने के लिए। अब इंश्योरेंस की जरूरत क्या पड़ी? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि जो ये याक होता है ना, ये ठंड में बड़े आराम से रहता है। मतलब जितनी ज्यादा ठंड होगी, और अगर मैं बात करूं तो माइनस चालीस डिग्री तक, माइनस चालीस डिग्री तक ये जो याक है आप लोगों का, ये बड़े आराम से रह सकता है आप लोगों का। और ये तेरह डिग्री मतलब माइनस चालीस से तेरह डिग्री तक बड़े आराम से सरवाइव कर लेगा। अगर हम इसमें बात करेंगे तो हिमालयन याक एक लंबे बालों वाला पालतू पशु है, ध्यान से समझना, पालतू पशु की कैटेगरी में आता है, जो भारतीय उपमहाद्वीप के हिमालय क्षेत्र, तिब्बती पठार, म्यांमार और उत्तर में मंगोलिया और साइबेरिया तक पाया जाता है। मतलब इसकी जो पाई जाने की रेंज है वो क्या है? तो बेसिकली अगर हम अपनी बात करेंगे तो ये जो हमारा हिमालय क्षेत्र है, चाहे वो लद्दाख वाला हो, अरुणाचल प्रदेश वाला क्षेत्र हो, वहां पर ये सबसे ज्यादा आप लोगों का जो है पाया जाता है। अगर हम बात करें तो बहुत ठंडे तापमान के आदी है, माइनस चालीस डिग्री तक जीवित रह सकते हैं, जबकि अधिकतम तेरह डिग्री। मतलब ये जो नॉर्मल हमारा वाला टेम्परेचर है ना जिसमें हम लोग रहते हैं, उसमें तो पागल हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वो तो दोस्तों कम से कम अगर अभी की बात करूं तो चालीस, तीस, चालीस नॉर्मल इसी के बीच में चल रहा है, तो तेरह डिग्री हो जाता है तो उन्हें मुश्किल होती है तेरह डिग्री पर। ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद है दोस्तों, अगर हम बात करेंगे नॉर्मली, थोड़ा सा कट रहा है, इसको मैं ध्यान दे लूंगा, ठीक है, इधर की तरफ से, ओके चलिएगा। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो टोटल आबादी कितनी है याक की, एक बार लाइक वाइक कर दो फटाफट से। आप बोलो तो आप देखो बच्चे आते छह बजे ही हैं और मुझे कहते हैं कि सर साढ़े पांच बजे आप ना बैच शुरू कर दो। अब साढ़े पांच बजे मैं मैं वापस छह बजे कर दूंगा, ध्यान भी रखना इस बात का, ठीक है। आप कहते हो कि सर आप ना साढ़े पांच आ जाओ और बच्चों को आना छह बजे ही है, ठीक है। इसको भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखो, जब साढ़े पांच का टाइम आपने करवाया है तो साढ़े पांच बजे ही आप लोग आ जाया करो भाई, ठीक है। चलेगा, अब नहीं कट रहा होगा, ठीक। तो ये आप लोगों का था, ध्यान से समझ लेना। अगर हम टोटल याक की आबादी के बारे में पढ़ेंगे तो टोटल याक की आबादी भारत में अट्ठावन हजार मिलती है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं फटाफट से, तो सारी की सारी चीजें हैं, ओके, इसके अंदर है। अब यहां पे देखो ध्यान से समझना, नॉर्मली मैं आपसे पूछूंगा तो याक की सबसे ज्यादा आबादी केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में और जम्मू कश्मीर में है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन आप लोगों का एक बार पेपर हुआ था आपका तीन से चार साल पहले, तब पूछा गया था कि भारत में सबसे ज्यादा याक की आबादी कहां पे पाई जाती है, तो भारत में सबसे ज्यादा याक की आबादी लद्दाख और जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल और उत्तराखंड का स्थान है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिएगा अब आप लोगों ने थोड़ा सा केरल के बारे में जानेंगे और केरल के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो देखो ध्यान से दो तीन चीजें हैं आप लोगों के लिए। सबसे पहले ये है हमारा केरल, ठीक है, ये है केरल। केरल ने गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण के लिए मातृ कवचम अभियान मेरे दोस्तों शुरू किया है। तो सबसे पहले पूछा जाएगा मातृ कवचम अभियान क्या है, तो मातृ कवचम अभियान जो है वो केरल सरकार ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए, कौन सी महिलाएं जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं, उनके टीकाकरण के लिए मातृ कवचम अभियान को शुरू किया है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेंगे। केरल में कौन आते हैं? केरल में आते हैं पिनरई विजयन साहब आते हैं। और अगर हम केरल की ही बात करेंगे तो यहां पे गवर्नर आते हैं आरिफ मोहम्मद खान। यहां पे विधानसभा की जो सीटें हैं वो 140 आप लोगों की मिलती हैं। तो जो महिलाओं में टीकाकरण के लिए मातृ कवचम अभियान आप लोगों का जो है उसको शुरू किया गया है, ये कहां पर है? ये आप लोगों का केरल के अंदर है, ध्यान रखिएगा। इसी तरह केरल से जुड़ी दस अन्य बातें हैं जो आप लोगों को मैं पढ़ाने वाला हूं, समझ लीजिएगा। यहां पर क्या है कि जितना भी मेरे दोस्तों क्या है जो केरल है, अगर हम बात करेंगे मैं भी हूं डिजिटल, ठीक है, तो मैं भी डिजिटल हूं, एक डिजिटल साक्षरता अभियान कहां चलाया गया? तो डिजिटल साक्षरता अभियान कहां पर चलाया गया? मैं भी डिजिटल हूं, केरल में चलाया गया। तो पहला आप लोगों का मार्क कर लीजिएगा।
केरल राज्य ने नशीली दवाओं के खतरे का मुकाबला करने के लिए योधाबू मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। तो कोई क्वेश्चन पूछेगा योधाबू, योधाबू मोबाइल एप्लीकेशन किसने लॉन्च किया है? तो योधाबू मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च करने वाला भी केरल है, जिसने आप लोगों का क्या किया है, नशीली दवाओं के खतरे। अब इसमें क्या होगा, इस मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर जो भी आपकी नशीली दवाएं हैं उनकी एक लिस्ट आपको दे दी जाएगी, उनके साइड इफेक्ट्स उसमें बताए दिए जाएंगे। तो जो लोग जाने अनजाने में खा लिया करते थे, देखो जाने में खाने वाला, लेकिन जो अनजाने में खा लिया करते थे वो इस चीज से क्या है, बच जाएंगे, ठीक है। उसके बाद है कोची। कोची में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय सी फूड के 22वें संस्करण का आयोजन हो चुका है। तो दोस्तों कोई अगर ये पूछने लगे कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय सी फूड शो कहां पर हुआ था, तो ये कोची में हुआ था, जो कि 22वें नंबर का था। कौन से नंबर का था? ये 22वें नंबर का था। इसको जरूर ध्यान रखिएगा, ये आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेंगे। केरल राज्य की उच्च न्यायालय ने हाल ही में आदेश पारित किया और कॉलेज और स्कूल परिसर में सभी प्रकार के राजनीतिक आंदोलन पर प्रतिबंध लगा दिया। मतलब जो केरल के स्कूल हैं या केरल के आप लोगों के जो मेरे दोस्तों क्या हैं, आपके जो कॉलेज हैं, विश्वविद्यालय हैं, यूनिवर्सिटी हैं, तो उसमें केरल ने पॉलिटिक्स को पूरी तरह से क्या कर दिया, बैन कर दिया कि वहां पे आप लोगों की जो पॉलिटिक्स है वो आप लोगों की नहीं होगी बिल्कुल भी। ये चीज उसके अंदर आप लोगों की बताई गई है, ठीक है। चलिएगा, तो यहां पर चार बातें आपने केरल से सीखी हैं, ये अलग-अलग तरीके से। मैं भी डिजिटल हूं दोस्तों। योधाबू मोबाइल एप्लीकेशन, भारतीय सी अंतर्राष्ट्रीय सी फूड शो जो है आपका ये हो गया, और चौथा जो आप लोगों का हर तरह की पॉलिटिकल एक्टिविटी जो है उसको बंद कर दिया गया है। आगे अगर हम बात करेंगे नॉर्मली तो यहां पर आ जाएगा break the chain. Corona virus का मुकाबला करने के लिए ब्रेक the chain campaign ये भी आप लोगों का केरल में शुरू किया गया था। और दोस्तों ध्यान से समझेंगे, केरल राज्य ने 25 रुपए में रियायती भोजन प्रदान करने के लिए 1000 कुदुम्बश्री होटल स्थापित करने का अनावरण किया है। तो जैसे कुदुम्बश्री होटल है, ये कुदुम्बश्री होटल कहां पर, ये कुदुम्बश्री होटल आप लोगों के 25 रुपए में खाना प्रोवाइड कराएंगे केरल के अंदर, इसको जरूर याद रखिएगा। और दोस्तों दो योजनाएं आपकी, विजय अमृतम और सहचारी। तो विजय अमृतम और सहचारी पब्लिक वेलफेयर के लिए दो स्कीम है केरल की। और कोची में ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल ये मार्च में आयोजित हो चुका है। तो ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल हो गया, सी फूड हो गया आपका कोची के अंदर, विजय अमृतम सहचारी सोशल वेलफेयर स्कीम है आप लोगों की, और ये आप लोगों का दोस्तों ब्रेक the chain है और आपका कुदुम्बश्री है। तो यहां पे आपको केरल की इकट्ठी बहुत सारी चीजें जो है वो एक साथ आप लोगों को मिल गई है।
इसको जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहां पर आपको ये कितनी बातें यहां पे पता लगी, इनको नोट डाउन कर लेना एक बार। जो अगर हम बात देखो इंग्लिश में भी है, ठीक है, ये रहा आपका सारा का सारा इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। ये केरल के बारे में कुछ बातें थी, चलिएगा। इसके अलावा और भी बातें हैं, उनको हम बाद में पढ़ लेंगे। केरल की जैसे अगर हम बात करेंगे स्मार्ट किचन योजना है, या फिर हमारी जो परिवर्तनम स्कीम है वो भी केरल में आ जाती है। आगे चलते हैं दोस्तों, यूनिसेफ के बारे में आप सभी ने सुना है, जो यूनिसेफ है आप लोगों का, ठीक है। अब ये जो यूनिसेफ है इसकी जो हेड थी हेनरिटा हेनरिटा एच फोरे, तो हेनरिटा एच फोरे ने रिजाइन कर दिया है, ठीक है। इन्होंने हेल्थ इशू को लेकर के क्या बोला है कि इन्होंने रिजाइन कर दिया है। यूनिसेफ प्रमुख हेनरिटा एच फोरे ने इस्तीफा दे दिया है, तो मतलब अब कोई नए हेड बनेंगे वो आपको पढ़ाए जाएंगे और पुराने का इस्तीफा आप लोग स्वीकार कर लीजिएगा। ये पुराना इस्तीफा भी आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आगे पढ़ेंगे तो जो इसका हेडक्वार्टर है कहां पर है, न्यूयॉर्क के अंदर है। और अब अभी तक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन, हेनरिटा एच फोरे, लेकिन अब रिजाइन हो चुका है। जबकि UNICEF representative in India, India में यूनिसेफ के रिप्रेजेंटेटिव का नाम डॉक्टर यास्मीन अली हक, ठीक है, डॉक्टर यास्मीन अली हक। ये तीन चीजें आपको ध्यान में रखनी है, न्यूयॉर्क याद रखना है, यास्मीन अली हक का नाम याद रखना है और इसकी फुल फॉर्म आपने याद रखनी है, United Nation Children Children Emergency Fund है आप लोगों का। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, फॉर्मर क्रिकेटर यशपाल शर्मा। तो यशपाल शर्मा जो थे वो 1983 की जो हमारी वर्ल्ड कप विनिंग टीम थी उसके मेंबर थे यशपाल शर्मा, कपिल देव के साथ में खेले हुए थे। तो यशपाल शर्मा जो कि एक क्रिकेटर थे, इनका दोस्तों क्या हो गया, निधन हो गया। कौन सी 1983 की जो वर्ल्ड कप विनिंग टीम थी इंडिया की, जिसने पहला वर्ल्ड कप जीता था, उस टीम के ये हिस्सा थे, याद रखिएगा। आगे चलेंगे दोस्तों तो एक इंश्योरेंस योजना जो कि आजकल काफी चर्चाओं में है, उसका नाम है कोरोना कवच, ठीक है। तो यहां पर आपसे पूछा जा सकता है कि जो कोरोना कवच है इसका टेन्योर कितना है। तो कोरोना कवच का जो टेन्योर है, जैसे आप कोई इंश्योरेंस योजना कराते हैं तो उसका टेन्योर एक साल, दो साल, बीस साल, पचास साल ऐसे होता है। तो यहां पर जो टेन्योर है, जो कार्य कार्यकाल है इसका मेरे दोस्तों, वो होगा साढ़े तीन महीने, साढ़े छह महीने, साढ़े नौ महीने। तो मतलब साढ़े तीन महीने से लेकर के साढ़े नौ महीने तक इसका कार्यकाल है। कोरोना कवच की बात कर रहे हैं। इसके अंदर दोस्तों मिनिमम कितने का करवा सकते हैं इंश्योरेंस, मिनिमम पचास हजार का इंश्योरेंस करवा सकते हैं। और इसमें मेरे दोस्तों जो मैक्सिमम आपका सम एश्योर्ड है वो आप लोगों का पांच लाख है। तो इसमें मेरे दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो पचास हजार से शुरू पांच लाख तक आप लोगों का है ये। और इसके अंदर अगर हम बात करेंगे तो ये वन टाइम पेमेंट है, इसमें कोई भी आप लोगों की ईएमआई वगैरह या नहीं बनेगी। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि पेमेंट कितने बार में कर सकते हैं, तो वन टाइम पेमेंट है। और जो स्वास्थ्य कर्मी है उनको पांच परसेंट की छूट दी जाएगी। उनको क्या दी जाएगी, पांच परसेंट की छूट दी जाएगी। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो सबसे ज्यादा जरूरी इसका टेन्योर है और इसकी मेरे दोस्तों पेमेंट मोड है और कोरोना कवच को ध्यान में रखना है, ठीक है। स्वास्थ्य कर्मियों के लिए कितने परसेंट की छूट है, पांच परसेंट की छूट है।
दूसरा है कोरोना रक्षक। आजकल चर्चाओं में है, इरडा ने इन दोनों को लेकर के स्टेटमेंट दिया था, तो दोनों योजनाएं जो है वो इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। जब भी अगर आपसे पूछा जाएगा तो इसमें क्या है, जो कोरोना रक्षक है इसमें पचास हजार से ढाई लाख रुपए तक है। कितना है? पचास हजार से ढाई लाख रुपए तक है, जबकि इसका टेन्योर भी साढ़े तीन, साढ़े छह और साढ़े नौ महीने ही है, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। तो साढ़े तीन, साढ़े छह, साढ़े नौ महीने यही इसका है। कोरोना रक्षक का जो है वो पचास से ढाई है और जो कोरोना कवच है उसका पचास से पांच लाख है। ये बात आपको मार्क कर लेनी है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं फटाफट से। आज की जो हमारी न्यूज थी 40 मिनट में न्यूज आपकी हो गई और बहुत सारी न्यूज आज आप लोगों ने सीखी यहां पर। तो एक बार फटाफट से सेशन को लाइक कर देंगे। अब चलते हैं हम एमसीक्यू की तरफ, उसके बाद होगा करंट अफेयर चालीसा और फिर होगी करंट अफेयर तड़ाबड़ी। तो जल्दी से एक बार फटाफट से सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, ठीक है, जितने भी साथी हैं। हाँ जी, पांच परसेंट का डिस्काउंट है हेल्थ वर्कर के लिए, ठीक है। इसके अंदर आप लोगों का एक बार जल्दी से बता दो, अब आ जाओ फटाफट से। इसमें आपके ग्यारह क्वेश्चन है आज, ठीक है। आज आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं? ग्यारह हैं। तो चलिएगा, इसके अंदर जब भी हम बात करेंगे तो यहां पर सबसे पहले चौदह जुलाई से रिलेटेड जितनी भी खबरें हैं, शेर बहादुर देउवा कितनी बार नेपाल के प्रधानमंत्री बन चुके हैं? तो जो शेर बहादुर देउवा है मेरे दोस्तों, ये नेपाल के प्रधानमंत्री बन गए हैं, ठीक है। तो ये जो नेपाल के प्रधानमंत्री बने हैं ये कितनी बार बने हैं, आंसर कर दीजिएगा, दो बार, तीन बार, चार बार या पांच बार। तो यहां पर सोनी यादव का आंसर सबसे पहले आया तीन बार, उसके बाद अंकित राणा बता रहे हैं चार बार आए हैं, बने हैं सर। और कोई बताएगा, बढ़ सकता है, ठीक है, चार बार, चार बार, चार बार, तीन बार, चार बार, तीन बार, चार बार। बिल्कुल सही आप लोगों का आंसर नहीं है क्योंकि ये पांचवी बार बने हैं, ठीक है। तो कितनी बार दोस्तों? पांचवी बार। तो ये इस बार आप लोगों के जो बने हैं वो पांचवी बार बने हैं, इस चीज को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो शेर बहादुर देउवा, ये थोड़ी ना पूछेगा नेपाल के प्रधानमंत्री कौन बने, ये तो कोई भी बता देगा। पांचवी बार बने हैं, ध्यान रखिएगा। जब भी हम नेपाल की बात करेंगे तो ये है आप लोगों का नेपाल, ठीक है। और नेपाल के साथ में हम बात करते हैं तो नेपाल आप लोगों का काठमांडू, अगर हम हेडक्वार्टर इसकी कैपिटल की बात करेंगे काठमांडू, और काठमांडू में आप लोगों को मिलेगा सार्क, ये सभी को मालूम होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करेंगे आप लोगों से नेपाल के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम क्या है? विद्या देवी सिंह भंडारी है। विद्या देवी सिंह भंडारी वहां की राष्ट्रपति हैं। और नेपाल ने अगर हम बोलेंगे जो विद्या देवी सिंह भंडारी वहां की राष्ट्रपति हैं उनका जो आवास है वो आवास है मेरे दोस्तों शीतल हाउस, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं?
शीतल हाउस बोलते हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे कि नेपाल के राष्ट्रपति के घर को क्या बोलते हैं, शीतल हाउस बोलते हैं। और दोस्तों जब भी हम विद्या देवी सिंह भंडारी के बारे में बात करेंगे तो जो हमारे मनोज मुकुंद नरवाने हुए हैं, मनोज मुकुंद नरवाने, उन्होंने मेरे दोस्तों क्या है, वहां पे जर्नल की मानद उपाधि मिली है, उनकी आर्मी से उनको जर्नल की मानद उपाधि मिली है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाएगा तो भारत और नेपाल के बीच की जो एक्सरसाइज है उसको हम कहते हैं सूर्य किरण। क्या कहते हैं हम? सूर्य किरण, सूर्य किरण, सूर्य किरण। ये चीज आपको ध्यान में रखिएगा। एक नाम है मेरे दोस्तों आप लोगों के, कौन? कामी रेटा। क्या नाम है? कामी रेटा। तो ये जो कामी रेटा है ये 26 बार आप लोगों का जो है मेरे दोस्तों, जो आप लोगों का हिमालय है उस पे आप लोगों के जो माउंट एवरेस्ट है उस पे आप लोगों के जा चुके हैं, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट पे 26 बार ये आप लोगों के जा चुके हैं, जिनका नाम कामी रेटा है और ये कहां के हैं? ये नेपाल के रहने वाले हैं, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं दोस्तों फटाफट से। किस राज्य सरकार ने राज्य के प्रत्येक टोक्यो ओलंपिक प्रतिभागी को 10 लाख रुपए देने का फैसला किया है? तो दोस्तों ध्यान से समझेंगे वो कौन सी राज्य सरकार है यहां पर आप लोगों का जिसने एक तो 10 लाख रुपए हर किसी को देंगे जो टोक्यो ओलंपिक में पार्टिसिपेट करेंगे। तो पहला तो आप लोगों का यहां पर है 10 लाख रुपए, ठीक है। एक आप लोगों का है 6 करोड़ रुपए, एक आप लोगों का क्या है 6 करोड़, और एक आप लोगों का क्या है 3 करोड़। तो ये तीन आप लोगों के कहां पे सेटिस्फाई हो रहे हैं, कौन से आप लोगों के ऑप्शन में सेटिस्फाई हो रहे हैं? अगर कोई ओलंपिक में पार्टिसिपेट करता है तो उसको 10 लाख रुपए देंगे। अगर कोई ओलंपिक में गोल्ड मेडल लेकर के आता है तो उसको मेरे दोस्तों 6 करोड़ रुपए देंगे। और कोई अगर ओलंपिक के अंदर टीम का मेंबर है वो गोल्ड मेडल लाते हैं तो 3-3 करोड़ रुपए हर किसी को देंगे। मतलब एग्जाम्पल के लिए समझ लो, एक प्लेयर है आप लोगों का जो मेरे दोस्तों शूटिंग में है, अगर वो गोल्ड मेडल जीतता है तो दोस्तों किसमें आ जाएंगे, 6 करोड़ रुपए आ जाएंगे। एक टीम है, अगर हॉकी टीम है और वो पूरी टीम हॉकी टीम को गोल्ड मेडल मिल गया तो दोस्तों उसके प्रत्येक खिलाड़ी को जो उस राज्य से बिलोंग करते हैं उसको 3-3 करोड़ रुपए दिए जाएंगे और प्रतिभागी को 10 लाख रुपए दिए जा रहे हैं। तो ये है दोस्तों उत्तर प्रदेश। क्या है? उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का जो है उत्तर प्रदेश आप लोगों का बन जाएगा, ठीक है। तो आंसर ये तीनों कंडीशन जहां सेटिस्फाई हो रही है वो उत्तर प्रदेश है, ठीक है। वैसे हरियाणा में भी 6 करोड़ का मामला है, ठीक है। तो ये आ जाएगा उत्तर प्रदेश के बारे में। जबकि अभी अगर हम उत्तर प्रदेश के बारे में बात करेंगे तो योगी आदित्यनाथ है, ठीक है।
आनंदीबेन पटेल हैं, सभी लोग जानते हैं। 403 विधानसभा सीटें हैं, इलेक्शन होने वाला है, 31 राज्यसभा है, 80 लोकसभा सीटें हैं। हरियाणा की बात करेंगे तो हरियाणा के नए गवर्नर का नाम क्या है? बंदारू दत्तात्रेय हरियाणा के नए गवर्नर हैं। जबकि बिहार की हम बात करेंगे तो बिहार में डॉल्फिन रिसर्च इंस्टीट्यूट ओपन हो रहा है। जो डॉल्फिन रिसर्च सेंटर है वो बिहार के पटना में आपका होने वाला है। जबकि हम झारखंड की बात करेंगे तो झारखंड के नए गवर्नर का नाम क्या है? रमेश बैस है। क्या है दोस्तों? रमेश बैस जो है वो झारखंड के आप लोगों के नए गवर्नर हैं, याद रख लीजिएगा इन चीज को, ठीक है। चलिएगा अगले क्वेश्चन पे आ जाओ फटाफट से, यहां पर सारी चीजें। अगला क्वेश्चन है, नितिन गडकरी ने किस शहर में भारत के पहले निजी एलएनजी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों ये जो एलएनजी फैसिलिटी है नितिन गडकरी ने सबसे पहले कहां पर ओपन किया है? मदुरई में, कोयम्बटूर में, नागपुर में या फिर आपके गोरखपुर में? तो यहां पर आंसर जो बन जाएगा नागपुर बन जाएगा। जबकि मदुरई की अगर हम बात करेंगे तो मदुरई में आप लोगों को मैंने बताया था कि मदुरई का जो चमेली का फूल है आप लोगों का जैस्मीन है, वो मेरे दोस्तों कहां पर हो रहा है? तो वो आप लोगों का जा रहा है यूएसए और दुबई। जो जैस्मीन फ्लावर है वो कहां पर जा रहा है? वो यूएसए जा रहा है और दुबई जा रहा है, जब हम मदुरई की बात करेंगे, ठीक है। अच्छा, कोयम्बटूर में क्या है? तो कोयम्बटूर में शुगर केन, शुगर केन होता है गन्ना, ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट है। तो शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट या फिर अगर हम बोलेंगे गन्ना प्रजनन केंद्र, ये कहां पर है? कोयम्बटूर में। और जो कोयम्बटूर है आप लोगों का, ये नोयाल नदी के किनारे है। कौन सी नदी के किनारे है? नोयाल नदी के किनारे है। नागपुर का ऑरेंज फेमस है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। और गोरखपुर में एथेनॉल पावर प्लांट है। तो जो पावर प्लांट नहीं, एथेनॉल प्लांट है वो कहां पर है? गोरखपुर में है। गोरखपुर में मेरे दोस्तों एथेनॉल प्लांट है। गोरखपुर का टेराकोटा जो है वो आप लोगों का क्या है? यहां का जीआई टैग है। रवि किशन गोरखपुर से सांसद हैं, ये जरूर आपको याद में रखनी है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, फटाफट से आ जाइएगा दोस्तों। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड और रक्षा मंत्रालय ने, तो भारत डायनेमिक्स लिमिटेड है और रक्षा मंत्रालय ने भारतीय वायुसेना में आकाश मिसाइलों के निर्माण और आपूर्ति के लिए 499 करोड़, कितना? 499 करोड़। तो जो आप लोगों का भारत डायनामिक्स लिमिटेड है, रक्षा मंत्रालय है, इंडियन एयरफोर्स के लिए जो आकाश मिसाइल है 25 से 30 मीटर जिसकी रेंज है आप लोगों की, उसके लिए समझौते पे साइन किए हैं 499 करोड़, याद रख लेंगे। रक्षा मंत्री का नाम बता दीजिएगा दोस्तों। पीके वॉरियर थे जिनका निधन हो गया, पीके वॉरियर जिनका निधन हो गया वो कौन थे? वो आयुर्वेदिक चिकित्सक थे, अर्थात वो डॉक्टर थे। कौन थे दोस्तों?
आयुर्वेदिक चिकित्सक थे, अर्थात कौन थे? डॉक्टर थे। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों का आ जाएगा, भारत के पहले क्रिप्टोग्रामिक गार्डन का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो कल मैंने आपको बताया था इंडियाज फर्स्ट जो क्रिप्टोग्रामिक गार्डन था वो कहां पर इनोग्रेट किया गया है? असम, नागालैंड, उत्तराखंड या फिर मणिपुर। तो आंसर जो बन जाएगा आप लोगों का डेट इज इन उत्तराखंड। जबकि हम असम की बात करेंगे तो असम के अंदर आप लोगों ने ध्यान रखना है कि जो असम है वहां के जो मुख्यमंत्री हैं वो है हेमंत बिस्वा। क्या नाम है? हेमंत बिस्वा मेरे दोस्तों, याद रखेंगे। जबकि हम नागालैंड है तो नागालैंड को छह महीने के लिए डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित किया हुआ है किसने? भारत सरकार ने। और जबकि उत्तराखंड की हम बात करेंगे तो सूर्यधर लेक, कौन सी लेक? सूर्यधर लेक देहरादून में है जो कि उत्तराखंड के पास है। और अगर हम बोलेंगे मणिपुर के बारे में तो मणिपुर में आप लोगों को याद रखना है ब्लैक राइस। क्या याद रखना है? आजकल चर्चाओं में है ब्लैक राइस, वहां का मेरे दोस्तों क्या है? काला चावल, जीआई टैग है। जबकि भारत का जो लिंचेन पार्क है, कौन सा पार्क है? लिंचेन पार्क, ये हमारा कहां पर है? उत्तराखंड में। और जो हमारा पोलिनेशन पार्क है ये कहां पर है? ये भी आप लोगों को उत्तराखंड के अंदर ही दिखाई देगा और उत्तराखंड के अंदर ही मिलेगा। दोस्तों पीएम मोदी को श्री गुरु गोविंद सिंह की रामायण, तो देखिएगा अगर हम बात करेंगे तो the Ramayana of Guru Gobind Singh, the Ramayana of Guru Gobind Singh, ये इसकी पहली कॉपी रिसीव की है। तो दोस्तों जल्दी से बता दीजिएगा कि the Ramayana of Shri Guru Gobind Singh के राइटर कौन है। तो जबकि हम कृष्णा सक्सेना की बात करेंगे, सुन लीजिएगा, कृष्णा सक्सेना की बात करेंगे तो मेरे दोस्तों my sorrow and joy, my sorrow and joy ये किताब किसकी है? कृष्णा सक्सेना की है, डॉक्टर हर्षवर्धन ने लॉन्च की थी दोस्तों। यहां पर Jairam Ramesh light of Asia इनकी किताब है जयराम रमेश की। और दोस्तों जो कविता राव है इनकी है लेडी डॉक्टर, कविता राव की लेडी डॉक्टर है। जयराम रमेश आपकी क्या है? लाइट ऑफ एशिया है। और कृष्णा सक्सेना की माई जॉय एंड सोरो जो आपकी हर्षवर्धन ने लॉन्च की थी। आंसर बनेगा बलजीत कौर तुलसी। यहां पर आप देख लीजिएगा सारी किताबों के नाम। जब भी आपसे पूछा जाएगा तो ध्यान से समझना, नाथूराम गोडसे, नाथूराम गोडसे, धवल कुलकर्णी आपको याद है, ठीक है। लेडी डॉक्टर अभी ऑप्शन के अंदर था, ये हो गई कविता राव, ठीक है। और दोस्तों the fourth lion, the fourth lion ये है आपकी वीनू माधव और श्रीनाथ, वीनू माधव और श्रीनाथ की है the fourth lion, S A four Gopal Krishna Gandhi. और दोस्तों लाइट ऑफ एशिया जयराम रमेश। ये चारों किताब नाथूराम गोडसे, धवल कुलकर्णी है, लेडी डॉक्टर आप लोगों की कविता राव है, The fourth lion Venu Madhav आपकी है और दोस्तों the light of Asia Jairam Ramesh है, जरूर इसको ध्यान रखिएगा। करीना कपूर की प्रेगनेंसी है मेरे दोस्तों, करीना कपूर की खान जो प्रेगनेंसी बाइबल, ठीक है, तो प्रेगनेंसी बाइबल अगर आपसे पूछा जाएगा तो करीना कपूर खान की ये जुलाई की फेमस पांच किताबें थी जो मैंने आप लोगों को बता दी हैं, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। तो इनको बार बार रिवाइज करेंगे तो मोस्टली याद हो चुकी है। फोर्थ लोयन में दिक्कत हो सकती है आप लोगों को, वीनू माधव और श्रीनाथ है, लेकिन हम इसको पढ़ लेंगे बार बार करके तो याद हो जाएंगी। अगला क्वेश्चन आ जाएगा, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बिजली गिरने पे मारे गए लोगों को पांच पांच लाख रुपए की अनुग्रह राशि, तो पांच पांच लाख रुपए की अनुग्रह राशि कौन दे रहा है? राजस्थान दे रहा है। राजस्थान के सीएम का नाम क्या है? अशोक गहलोत है। क्या नाम है? अशोक गहलोत। जयपुर के अंदर आप लोगों का सेकंड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है। मध्य प्रदेश में आप लोगों को यहां पर मिलेगी अंकुर योजना। क्या मिलेगी? अंकुर योजना। मध्य प्रदेश में एक जगह पड़ती है टीकमगढ़। क्या पड़ती है? टीकमगढ़। तो टीकमगढ़ से जो सांसद है वीरेंद्र, उनको सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट मिनिस्टर बनाया गया है। उनको मेरे दोस्तों सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय मंत्रालय किसके पास है? वीरेंद्र के पास है और इनका संसदीय क्षेत्र टीकमगढ़ है। राज्यसभा मध्य प्रदेश से सांसद हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो उड़कर के आए थे कांग्रेस से बीजेपी में, उनको बनाया गया है सिविल एविएशन मिनिस्टर। दोस्तों यह है मध्य प्रदेश, भारत का सोया रीजन कहलाता है या फिर भारत का जो है मेरे दोस्तों हार्ट ऑफ इंडिया कहलाता है। यह है बिहार आप लोगों का। तो जबकि हम बिहार की बात करेंगे तो यहां पे मिलते हैं आप लोगों को कौन? फागू चौहान। और अगर कोई पूछने लगा कि जो बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, Gautam Buddha wild life sanctuary है, और अगर आपसे पूछा जाएगा बिहार के बारे में ही तो आप लोग जल्दी से बता देंगे कि नालंदा यूनिवर्सिटी के फाउंडर कौन थे। मैं शाम को आठ बजे आपको बताता हूं। अगला क्वेश्चन आएगा तेलंगाना को लेकर के। तो जब भी हम तेलंगाना को लेकर के बात करेंगे तो तेलंगाना की जो गवर्नर हैं तमिलिसाई सुंदरराजन है, ये चीज जरूर याद रखिएगा। और जब भी तेलंगाना की बात करेंगे तो उगाड़ी महोत्सव वहां का फेमस महोत्सव है, मुरुगावनी वहां पे मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में शूटिंग के लिए पहली बार भारतीय जरूर कौन बने हैं? मतलब जो जूरी होगी ना शूटिंग के लिए, तो उसमें मेरे दोस्तों शामिल हुए हैं, या ये कह लो शूटिंग के जज कौन बनाए गए हैं। तो शूटिंग के लिए जो जज बने हैं उनका नाम क्या है? पवन सिंह है। जबकि जो दीपक काबरा हैं वो मेरे साथियों जिम्नास्टिक के हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा पहले भारतीय जो जिम्नास्टिक में जज बने हैं दीपक काबरा, पहले भारतीय जो शूटिंग में जज बने हैं Pawan Singh. Kuldeep Handu fit India movement के क्या है? फिट इंडिया मूवमेंट के ब्रांड एम्बेसडर है और इनका गेम है वुशु।
इनका गेम क्या है? वुशु है। सिद्धार्थ लोंगजोम नाडा के डायरेक्टर जनरल हैं, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के डायरेक्टर जनरल हैं सिद्धार्थ लोंगजोम। दीपक कावरा जिम्नास्टिक है, पवन सिंह जो है वो आपके पहले जो बने हैं, किसमें बने हैं दोस्तों? शूटिंग में। कुलदीप हांडू जो है फिट इंडिया मूवमेंट के ब्रांड एम्बेसडर है, और दोस्तों Siddharth Longjam national anti doping agency के डायरेक्टर जनरल हैं, और नाडा के जो आपके एम्बेसडर हैं वो सुनील सेठी हैं, और नाडा ऐप को लॉन्च किया था किरण रिजिजू ने, जो अब हमारे कानून मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है आप लोगों का, ये है KVIC, Khadi village industry commission, इसके विनय कुमार सक्सेना है, मुंबई में हेडक्वार्टर है, 1956 में बना था। उसने तीन देश, एक है मैक्सिको, एक है भूटान, एक है संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है, इन तीनों देशों में अपना ब्रांड नेम खादी के लिए ट्रेडमार्क इसने पंजीकरण करा लिया है। केवीआईसी का मुख्यालय कहां पर मिलेगा? तो ये मिलेगा मुंबई में। सीधी सी बात है, ये है केवीआईसी, इसका जो ट्रेड नेम है वो है खादी, ठीक है। इसने तीन देश, एक आप लोगों का मैक्सिको जिसकी कैपिटल मैक्सिकन सिटी है, भूटान की आप लोग बता ही दोगे, और दोस्तों यूएई यहां पर इसने रजिस्टर करवा लिया है, ध्यान रखिएगा। केवीआईसी जो है वो हमारा एमएसएमई मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस आप लोगों का। तो इसकी अगर हम बात करेंगे तो कौन है? एनटीआर नारायण, आप लोगों के जो आप लोगों के एनटीआर है नारायण तातुरानी जो है इसके मेरे दोस्तों मिनिस्टर बने हैं, ये जरूर आपको ध्यान में रखनी है। अगले क्वेश्चन पे आ जाइएगा फटाफट से, राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो ये आप लोगों का पटना है। कहां पर दोस्तों? पटना है। अगर मैं चेन्नई की बात करने लगा तो चेन्नई में आप लोगों का जो वेटलैंड आप लोगों का क्या है, वेटलैंड कंजर्वेशन सेंटर है, जो हमारा मेरे दोस्तों आर्द्र भूमि संरक्षण केंद्र है वो चेन्नई के अंदर है। कोलकाता में होम्योपैथी रिसर्च इंस्टीट्यूट है, और दोस्तों पटना के अंदर आपका नेशनल डॉल्फिन जो अनुसंधान केंद्र है वो ओपन होने वाला है। और कोची के अंदर आप लोगों को मैंने आज ही कोची से रिलेटेड एक खबर बताई है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है आपको कि कोची को लेकर के क्या आपको बताया था, ध्यान रखिएगा, आज ही मैंने आपको बताया था, ठीक है। ये 11 क्वेश्चन थे जो आपके हो चुके हैं। अब जल्दी से हनुमान चालीसा की जगह हम करंट अफेयर चालीसा पढ़ते हैं। यहाँ पर सुबह कितने बजे, ये अब टाइम हो चुका है साढ़े छह बजे का, तो ये 10 मिनट में आप लोगों को जो है खत्म कर देनी है। हालांकि आज ये चालीसा नाम है, आज इसके अंदर चालीसा भी है, इसके अंदर चौपाई भी है, इसके अंदर जो है आ, क्या कहते हैं जो एक वो नहीं होता सुंदरकांड का पूरा पार्ट ही है आज, ये चालीसा नहीं है क्योंकि बहुत ज्यादा है इसके अंदर आज, ठीक है। तो जल्दी से आ जाओ फटाफट से, ओके। तो कोई डाउट, कैसा भी डाउट है यहां पर आप लोग मुझे बताएंगे और शुरू कर देते हैं सेशन को। ये आपके पुराने पेपर्स में क्या दिखाएगा, पुराने पेपर्स में जो आपके आने वाले हैं उनके लिए रिवीजन है, ठीक है। चलिएगा, आपको बार बार पढ़ना ना पड़े, एक ही बार में एक ही क्लास में सारा काम हो जाए।
तो जब भी हम बात करेंगे दोस्तों, किस चीज के बारे में बात करेंगे, तो यहां पर सबसे पहले फ्रेंच ओपन का मेन सिंगल किसने जीता? फ्रेंच ओपन का मेन सिंगल किसने जीता? आंसर कर दीजिएगा फटाफट से। फ्रेंच ओपन का नोवाक ने जीता है दोस्तों, और ये सर्बिया के रहने वाले हैं। अगर कोई आपसे पूछेगा फ्रेंच ओपन के बारे में तो नोवाक ने जीता है, एसटी को हराया है, और बारबोरा ने फीमेल में जीता है, और दोस्तों किसको? नाश्ता का नाश कर दिया, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का बन जाएगा वुमेन सिंगल, मेन सिंगल, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा फ्रेंच ओपन का वुमेन सिंगल किसने जीता है? फ्रेंच ओपन का वुमेन सिंगल, तो बार बार खाओ फ्रेंच फ्राइज खाओ, ठीक है। तो ये कौन है मेरे दोस्तों? बारबोरा। तो जो बारबोरा है चेक रिपब्लिक की है, तो फ्रेंच फ्राइज खाओ, बार बार खाओ, पब्लिक को खिलाओ। तो दोस्तों ये क्या है? बारबोरा है आप लोगों के, और बारबोरा जो केजी रिकोवा है, इनको मत याद रखो, बस बारबोरा को याद रख लो। बारबोरा चेक रिपब्लिक की है और इन्होंने वुमेन सिंगल जीता है, ये जरूर ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। ये रहा आपके सामने मेन सिंगल, वुमेन सिंगल, ठीक है। उसके बाद इन्होंने किसको हराया था मेरे दोस्तों? अनानास को हराया था। तो पहली बार फ्रेंच फ्राइज अनानास को हरा गई, ठीक है। चलिएगा उसके बाद दोस्तों ऑस्ट्रेलियन ओपन का वुमेन सिंगल किसने जीता? ऑस्ट्रेलियन ओपन का वुमेन सिंगल किसने जीता? बताओ कौन थी जापानीज जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन का वुमेन सिंगल जीता था? तो ऑस्ट्रेलिया, देखो शिवम चौधरी ने सोचा कि सर जी इस बार भी ऑस्ट्रेलियन ओपन का मैन ही पूछेंगे पहले, तो शिवम ने आंसर लिख रखा था पहले ही ऑस्ट्रेलियन ओपन नोवाक। अभी मैंने वुमेन का पहले पूछ लिया, ठीक है। चलिएगा तो यहां पर ऑस्ट्रेलियन ओपन का जो है अगर हम बात करेंगे आप लोगों का, तो कौन है? नोआमी ओसाका है, ये जापान की है, इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आ जाएंगे तो मैन में जीता है नोवाक ने और वुमेन में जीता है नोआमी ओसाका ने। तो मेंस तो आपके सारे याद हैं, लेकिन मेंस में वो हारने वाला पूछ लेगा। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में डेनियल मेदवेदेव को हराया, फ्रेंच ओपन में एसटी को हराया और ऑस्ट्रेलियन ओपन में डीएम को हराया, ठीक है। चलिएगा मेरे दोस्तों ऑस्ट्रेलियन ओपन में मेंस किसने जीता है? तो ये नोवाक ने जीता है, सभी को मालूम है, सर्बिया के रहने वाले हैं। इसी सर्बिया में इस बार आप लोगों का जो हमारा आईबा है मेरे दोस्तों, बॉक्सिंग एसोसिएशन, वो क्या करवाने जा रहा है? अपनी जो प्रतियोगिता है इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप, वो इस बार सर्बिया में हो रही है। दोस्तों मेंस में नोवाक है, डेनियल मेदवेदेव, वुमेन में नोआमी ओसाका और जेनिफर है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, बार बार याद रखोगे, ठीक है। दोस्तों विंबलडन ओपन, विंबलडन ओपन में मेन सिंगल किसने जीता है? तो विंबलडन ओपन में मेन सिंगल जीता है मेरे दोस्तों किसने? नोवाक ने। और हराने वाला कौन है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि कल ही पढ़ाया था, ये ताजा है इसलिए मैं आपको। और वुमेन सिंगल में किसने जीता था दिखाऊंगा नहीं, वुमेन सिंगल में किसने जीता है? एस्ले बार्टी जो कि ऑस्ट्रेलिया की है, उन्होंने जीता है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो women single Wimbledon Ashleigh Barty ने जीता है और मेंस सिंगल किसने जीता है? नोवाक ने जीता है, ठीक है। आ जाइएगा फटाफट से।
अब ये चार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, आप में से कौन-कौन इसका चौका मारेगा, ठीक है। तो मुझे बता दो ये कहां कहां पर है। Nandore wildlife sanctuary, Kedarnath wildlife sanctuary, Sona नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बल्लभपुर वन्य जीव अभ्यारण्य। कल आपको एक इनमें से होमवर्क दिया था, तीन मैंने बताए थे, बता दो कहां कहां पर है ये, आंसर करो फटाफट से जल्दी से, ठीक है। तो यहां पर जल्दी से आंसर कर दो फटाफट से। तो यहां पर जब भी हम नंदौर की बात करेंगे तो ये कहां पर है, यूके में, ठीक है। तो यूके में मेरे दोस्तों कैसे याद रखेंगे, राजाजी नेशनल पार्क कहां पर है, राजाजी नेशनल पार्क। तो राजाजी जो नेशनल पार्क है वो यूके में है, तो जहां राजा बाबू वहीं पे नंदू, तो ये भी यूके में है नंदू, ओके, याद रखेंगे। दोस्तों केदारनाथ यूके में है, ये आप लोग जानते हो, और सोना नदी ये भी आपकी कहां पे मिलेगी, यूके में मिलेगी। जबकि बल्लभपुर कल ही मैंने हिंट दिया था आप लोगों को वेस्ट बंगाल वाला, तो ये जो बल्लभपुर है ये वेस्ट बंगाल में, कल भी मैंने पूछा था आप लोगों से कि बताओ वेस्ट बंगाल वालों कहां पर है ये, ठीक है। तो ये मेरे दोस्तों बल्लभपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये वेस्ट बंगाल में है, बाकी तीनों उत्तराखंड के अंदर है, ये आपके पास आ चुकी है। जोजिला पास कहां पर है, तो जोजिला पास कहां पर है जल्दी से बता दीजिएगा मेरे दोस्तों। ये आपका श्रीनगर लेह हाईवे पे जाता है। तो जोजिला पास के बारे में जब भी पूछेंगे तो आप लोग यहां पर क्या करेंगे मेरे दोस्तों, लद्दाख लगा देना, जम्मू कश्मीर ऑप्शन में नहीं होगा, बेफिक्र रहिएगा, ठीक है, चलिएगा, क्योंकि आता तो दोनों की ही रेंज में पड़ता है ये, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद है ओईसीडी का हेडक्वार्टर कहां पर है? ओईसीडी जिसके मेरे दोस्तों सैंतीस मेंबर हैं, हेडक्वार्टर बता दीजिएगा यहां पर, ठीक है। तो जल्दी से बताइएगा, organisation for economic cooperation and development आप लोगों का कहां पर पड़ेगा? पेरिस में बता रहे हैं, तो पेरिस में पड़ेगा। और पेरिस कौन सी नदी के किनारे है? पेरिस सेन नदी के किनारे है, जरूर इसको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, ड्रीम इलेवन के सीईओ का नाम बता दीजिएगा फटाफट से। जो ड्रीम इलेवन है उसके सीईओ का नाम, अब फंसोगे आप लोग, जल्दी से बताओ फटाफट से। तो मेरे दोस्तों ड्रीम इलेवन, ठीक है, तो जल्दी से बता दो फटाफट से। जब भी आप लोग कोई ड्रीम देखते हो, जब भी आप लोग कोई ड्रीम देखते हो तो उसमें क्या होता है, बड़ा हर्ष होता है आप लोगों को। तो दोस्तों हर्ष जैन है, ठीक है, तो ड्रीम देख के ना आवे चैन, ठीक है, हर्ष जैन मेरे दोस्तों याद रख लीजिएगा, ठीक है। कोई डाउट इसमें? एलन मस्क, मतलब बहुत बढ़िया देवदनीश, कहीं भी मिला दोगे बहुत बढ़िया, ठीक है। एलन मस्क नहीं है, हर्ष जैन है। सौरभ गांगुली कैसे हो जाएगा? ब्रांड एम्बेसडर नहीं पूछ रहा, सीईओ पूछ रहा, वो ड्रीम इलेवन के, ठीक है। चलो उसके बाद यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पर है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पर है दोस्तों, जल्दी से बता दीजिएगा। यूनेस्को का हेडक्वार्टर आप लोगों को कहां मिलेगा? पेरिस में मिलेगा। ये सभी लोगों को मालूम होना चाहिए। ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। एक बार लाइक वाइक कर दो, ठीक है। 200 लाइक कम से कम हो जाने चाहिए थे अब तक, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों आपसे मंगलयान जो आप लोगों का था वो कौन से व्हीकल पर लॉन्च हुआ था? तो मंगलयान जो था वो आप लोगों का कौन से व्हीकल पे लॉन्च हुआ था? मैं हिंट दे देता हूं, P S L V C 24 22 23 21 32 35 क्या था? PSLV polar satellite launch vehicle C 24 22 23 25 क्या था आप लोगों का? तो पीएसएलवी तो मैंने बता दिया, लेकिन सी क्या आएगा आप लोगों का? तो यहां पर जल्दी से बता दीजिएगा, polar satellite launch vehicle C 25, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत की लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन किस राज्य की है? तो मेरे दोस्तों भारत की जो तटीय रेखा है वो सबसे लंबी कौन से राज्य की तटीय रेखा है? आंसर कर दीजिएगा। तो तटीय रेखा कौन से राज्य की सबसे लंबी है? आंसर करो फटाफट से कि गुजरात की है सर, ठीक है। किसकी है दोस्तों? गुजरात की है। ये चीज आपको ध्यान में रखना। आज मुझे इसकी लेंथ आप लोग बताओगे, आज मुझे इसकी लंबाई आप बताओगे, कल मैं आप लोगों से पूछूंगा। दोस्तों भारत के कौन से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे जो राज्यसभा के लिए नॉमिनेट हुए हैं? आज तक भारत के केवल एक ही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे हैं जो राज्यसभा में नॉमिनेट होकर के राज्यसभा के मेंबर बने हैं। तो राष्ट्रपति के पास जो शक्ति होती है मेरे दोस्तों 12 बंदों को नॉमिनेट करने वाली, उसमें मेरे दोस्तों एक सीजीआई भी थे रंजन गोगोई, जो कि भारत के 46वें नंबर के मेरे दोस्तों क्या थे आप लोगों के 46वें नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। सैंतालीसवें नंबर के कौन थे? शरद अरविंद बोबड़े। और 48वें नंबर पर एनवी रमना साहब जो हैं वो अभी हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, याद रख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे जाएंगे। यूनिट मेरे लेंस पावर की, लेंस पावर की, तो लेंस शक्ति का मात्रक क्या है? यूनिट बता दीजिएगा लेंस पावर की। लेंस पावर की जो यूनिट होती है डायोप्टर, कई बार हमने पढ़ा है, पढ़ाया है डायोप्टर। दोस्तों डायोप्टर, डायोप्टर अभी ये कहां से, जो हमारे ड्रोन है ना, ड्रोन आप लोगों के ड्रोन इंस्टॉल किए जा रहे हैं जगह जगह, कहीं पर ड्रोन बैन कर दिए जा रहे हैं, तो ये यूनिट वहां से निकाली गई है, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, एक केबी में कितने बाइट होते हैं? तो जल्दी से बता दीजिएगा, 1 kilobyte equal to how many byte, कितने बाइट होते हैं? और हमारे कंप्यूटर की मेरे दोस्तों सबसे छोटी यूनिट कौन सी होती है वो भी आपको बताना है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम बात करेंगे आप लोगों से तो 1024 बाइट होते हैं और सबसे छोटी यूनिट जो होती है वो बिट होती है, उसके बाद निब्बल आता है, देन बाइट आता है, ध्यान रखिएगा सबसे छोटी यूनिट। अगला क्वेश्चन है, मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, ह्यूमन राइट डे कब मनाया जाता है, तो जल्दी से बताओ। और साथ में एनएचआरसी के हेड भी बता देना, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के हेड भी बताने हैं आपको। तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के जो हेड हैं उनका नाम है अरुण कुमार मिश्रा, और जो ह्यूमन राइट्स डे है वो मनाया जाता है 10 दिसंबर को। यहां पर आप लोगों को मार्क कर लेना है। अगला प्रश्न है, इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? तो इंडोनेशिया मेरे दोस्तों उसकी राजधानी जकार्ता है, जहां पे आसियान का हेडक्वार्टर है। और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति का नाम क्या है? जोको विडाडो है। अगला क्वेश्चन आ जाएगा, एनटीपीसी, ओएनजीसी, आईओसी, गेल, सेल, इन सभी के हेड का नाम बता दीजिएगा। अगर आपसे एनटीपीसी हेड पूछ ले, ओएनजीसी हेड पूछ ले, आईओसी हेड पूछ ले, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, और गेल का पूछ ले और सेल का पूछ ले। और मुझे पता है सबसे पहले आप सेल का बताओगे, ठीक है, मैं जानता हूं सबसे पहले आप सेल का बताओगे, ठीक है। आंसर का देखो, देखो मैं बताया ना, मैं इतना तो जानता हूं, लक्ष्मी नारायण सबसे पहले सेल का, रत्नाकर दास सेल का, मुझे पता था सबसे पहले सेल का बताओगे आप लोग, ठीक है। जल्दी से देख लो, कल वापस पूछूंगा। एनटीपीसी के गुरदीप सिंह हैं, एनटीपीसी के गुरदीप सिंह हैं, ओएनजीसी के शशि शंकर हैं, ओएनजीसी शशि शंकर हैं, आईओसी के माधव वैद हैं दोस्तों, आईओसी के माधव वैद हैं, और गेल के मनोज जैन हैं, सेल की सोमा मंडल है। कल वापस पूछूंगा आप लोगों से कि एनटीपीसी कौन है, आप बताओगे गुरदीप है, ओएनजीसी कौन है, आप बताओगे शशि शंकर है। मेरे दोस्तों आपसे पूछा जाएगा आईओसी कौन है, तो आप बताओगे श्रीकांत माधव वैद है। आपसे पूछा जाएगा गेल कौन है, तो मनोज जैन है, और सेल मेरे दोस्तों जो सोमा मंडल है, याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, बेतला नेशनल पार्क कहां पर है? एशियन डेवलपमेंट Bank के प्रेसिडेंट कौन है? ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? जस्टिन ट्रूडो कौन है? और सना मरीन कौन है? ये अगला एक और पांच का आपके सामने पंच आ चुका है, तो ये पांच का पंच जल्दी से बता दीजिएगा फटाफट से, ठीक है। तो आंसर करो जल्दी से फटाफट, आप लोगों का क्या बनेगा यहां पर, जल्दी आंसर कर दीजिएगा फटाफट से। तो यहां पर मेरे दोस्तों जो आंसर बनेगा आप लोगों का, यहां पर बेतला नेशनल पार्क झारखंड में मिलता है, और जो प्रेसिडेंट है एशियन डेवलपमेंट Bank के मासातासुगु अस्कावा साहब हैं। तो मासातासुगु अस्कावा जो कि जापान के रहने वाले हैं, current prime minister of Australia Scott Morrison Australia के प्रधानमंत्री हैं, जस्टिन ट्रूडो जो है कनाडा के प्रधानमंत्री हैं, सना मरीन जो है वो फिनलैंड की प्रधानमंत्री हैं, जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों के एडीबी हैं, इसके मासातसुगु अस्कावा, ठीक है, स्कॉट मॉरिसन, सबका नाम आपको पता लग गया।
अगले क्वेश्चन पर आओ, जल्दी से बताओ, स्कॉट मॉरिसन कौन है, मैनुअल मोरो क्रूज कौन है, मार्कोस प्राइडो ट्रोजो कौन है, मासातोसुगु अस्कावा कौन है और ओद्रो अजोलो कौन है। इनके बारे में, सबके बारे में जल्दी से बता दीजिएगा कि कौन क्या है, ठीक है। आंसर करो फटाफट से एक बार जल्दी से, ठीक है, कि ये आप लोगों के जो कौन है, ये कौन क्या बनाए गए हैं। आंसर करो फटाफट से एक बार, ठीक है। यहां पर ये आप लोगों का क्या होगा एक बार जल्दी से बता दीजिएगा, ठीक है। तो स्कॉट बिल्कुल बिल्कुल बता रहे हो, स्कॉट मॉरिसन जो है वो ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं। मैनुअल मारो क्रूज ये क्यूबा के प्रधानमंत्री हैं। कल मैंने आपको क्यूबा के बारे में बताया था कि क्यूबा ने आप लोगों की जो वैक्सीन है, ठीक है, वो बताई थी मैंने आपको कल बताया था क्यूबा के बारे में। तो क्यूबा के प्रधानमंत्री आज मैं लेकर के आया, ठीक है। तो मैनुअल मैरो मेरे दोस्तों क्रूज है। यहां पे मार्कोस प्राइडो ट्रोजो न्यू डेवलपमेंट Bank के हेड हैं, जो न्यू डेवलपमेंट Bank है उसके हेड हैं। मासातसुगु अस्कावा अभी पढ़ा है मेरे दोस्तों, एडीबी के हैं, और ओद्रो अजोलो यूनेस्को की डायरेक्टर जनरल हैं। ये सभी चीजें याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा। राफेल ग्रोसी कौन है, मुखीसा कितुई कौन है और मनोज आहूजा कौन है। तो राफेल ग्रोसी कौन है, मुखीसा कौन है, मनोज आहूजा कौन है। न्यूज़पेपर में जैसे जैसे ये मिलते जाते हैं इनके नाम उठा लेता हूं मैं और आप लोगों के लिए ले आता हूं, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर क्या है, राफेल ग्रोसी, आप लोगों ने आईएईए का नाम सुना है, उसके हेड है मेरे दोस्तों कौन, ये रहे राफेल ग्रोसी आप लोगों के, जो कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है वियना के अंदर, उसके हेड है। मिखुसा कितुई मेरे दोस्तों सेक्रेटरी जनरल है यूएनसीटीएडी के, United Nation Conference on Trade and Development मेरे दोस्तों, मार्क कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मुखीसा मुखीसा कैसे याद रखेंगे मेरे दोस्तों, जब भी हम किसी ट्रेड की बात करते हैं, जब भी हम किसी बिजनेस की बात करते हैं तो मक्खी चूस आ जाता है। तो ये मेरे दोस्तों मक्खी चूस है, ठीक है। तो मुखीसा कितुई ये मक्खी चूस है जब भी किसी ट्रेड की बात आएगी। और मनोज आहूजा जो है वो सीबीएसई वाले हैं, सीबीएसई मतलब central board of secondary education, इसको जरूर जरूर याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, अजय त्यागी कौन है और प्रदीप जोशी कौन है? आंसर कर दो फटाफट से। पेपर पूरा Current Affairs इसी क्लास से अगर ना मिला तो बता देना आप लोग, ठीक है। चलिएगा दोस्तों, शाम को आठ बजे और ये छह बजे, अब साढ़े पांच बजे, छह बजे नहीं, ठीक है। तो दोस्तों मनोज आहूजा सेबी वाले और प्रदीप कुमार जोशी यूपीएससी वाले हैं, इसको जरूर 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 याद रख लीजिएगा, मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एबी अहमद को दूसरी बार किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से चुना गया है?
तो दूसरी बार किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं एबी अहमद? आंसर कर दो एक बार फटाफट से। तो ये आप लोगों के लिए एग्रेसिवली आंसर करिएगा फटाफट से, ठीक है, जल्दी से। लाइक वाइक अभी नहीं करा आप लोगों ने, लाइक वाइक कर दोगे तो बढ़िया रहेगा, ठीक है। तो जल्दी से बता दो एक बार कहां के हैं? इथोपिया के हैं। रिया कुमारी बहरीन के नहीं है, ये इथोपिया के हैं। कल ही तो पढ़ाया था आप लोगों को दोस्तों। अगर कोई पूछेगा माल्टा की कैपिटल तो आप लोग बता देना बलेटा, ठीक है। माल्टा की कैपिटल क्या है? बलेटा है, और जॉर्ज वेला वहां के प्रेसिडेंट हैं। तो माल्टा, बलेटा, जॉर्ज वेला, ठीक है। तो मेरे दोस्तों क्या है माल्टा की कैपिटल क्या है? बलेटा। यूरो करेंसी आ जाती है जॉर्ज बेला। तो माल्टा में किसको पेला? माल्टा में जॉर्ज बेला, ठीक है। चलिएगा मेरे दोस्तों याद रखेंगे। तो अब आपको याद हो गया माल्टा में किसको पेला? माल्टा में बलेटा है, बलेटा में पेला जॉर्ज बेला, ओके। चलिएगा उसके बाद है दोस्तों आइवरी कोस्ट आप लोगों का। तो आइवरी कोस्ट आप लोगों की जब भी हम बात करेंगे तो इसकी कैपिटल आ जाएगी यामा उसु करो। बताई है ना मैंने आपको, यामा उसु करो, कल ही बताई थी। फ्रैंक यहां की मेरे दोस्तों क्या है आप लोगों की करेंसी है। अलसाने ओटारा यहां के प्रेसिडेंट हैं, जबकि पेरू की लीमा है। और दोस्तों कौन है? फ्रांसिस्को सागती यहां के प्रेसिडेंट हैं। तो पेरू लीमा फ्रांसिस्को सागस्ती ये आपके प्रेसिडेंट हैं। इथोपिया एदिदास अबाबा बिर, और प्रेसिडेंट का नाम क्या है? साहेल वर्क जेवड़े, साहेल वर्क जेवड़े। और जो एबी अहमद है वो यहाँ के आपके क्या है? प्रधानमंत्री हैं। ये सब चीजें याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Commonwealth point of light award किसको मिला है? आंसर कर दीजिएगा, कल ही पढ़ाया था आप लोगों को, ठीक है, कल ही पढ़ाया था मैंने आप लोगों को। आंसर करो जल्दी से फटाफट से, ठीक है। सात बजने वाले हैं लेकिन पार्टी अभी बाकी है। तो दोस्तों जल्दी से कॉमनवेल्थ पॉइंट ऑफ लाइट ये किसने जीता है? तो ये जीतने वाले हैदराबाद के हंगर हैज नो रिलीजन वाले मेरे दोस्तों सैयद उस्मान अजहर मौसुकी, ठीक है, याद रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है अजहर अजहर करके, ठीक है। फेडरल Bank के एमडी कौन बने हैं? वही फेडरल Bank जिसका हेडक्वार्टर केरल के अलुवा में है। और कौन बने हैं मेरे दोस्तों? तो आप लोगों के बने हैं श्याम श्रीनिवासन। श्याम श्रीनिवासन फेडरल Bank के हेड हैं, ये चीज आपको ध्यान में होनी चाहिए। दोस्तों भारत डायनेमिक्स ने और रक्षा मंत्रालय ने जो वायुसेना के साथ में कितने करोड़ रुपए का समझौता किया है? तो दोस्तों आकाश मिसाइल के लिए समझौता है चार सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का। विश्व जनसंख्या दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो जल्दी से बता दीजिएगा तारीख पे तारीख, कौन सी तारीख है जब विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस जो है 11 जुलाई को मनाया जाता है। दोस्तों द प्रेगनेंसी बाइबल किसकी किताब है? The pregnancy Bible Kareena Kapoor Khan की किताब है, सभी लोग जानते हैं। दोस्तों वियतनाम के प्रधानमंत्री कौन है? तो जल्दी से बता दो, फाम मिन चिन। फाम मिन चिन ये वियतनाम के प्रधानमंत्री है, देखिएगा ध्यान से, ये वियतनाम के प्रधानमंत्री हैं। किस राज्य ने जनसंख्या विधेयक 2021 पास किया है? तो जनसंख्या विधेयक जो पास किया है वो करने वाले कौन है? उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ हैं। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों उत्तर प्रदेश में आपको पता लगेगा Lucknow is the capital, Anandiben Patel is the governor. 80 सीटें मेरे दोस्तों यहां पे लोकसभा, राज्यसभा 31 हैं और यहां की विधानसभा 403 है। Dudhwa national park, Pilibhit tiger reserve, Hasin Hastinapur wild life sanctuary, ये सभी कहां पे मिलते हैं? उत्तर प्रदेश में। तो Dudhwa national park, Pilibhit tiger reserve, Hastinapur wild life sanctuary, ये कहां पे मिलते हैं? ये मिलते हैं उत्तर प्रदेश में। <clears throat> राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? नेशनल फिश फार्मर डे बताइएगा जल्दी से कब आता है? 10 जुलाई को आता है सर जी। पश्चिम बंगाल के मालदा जिले से जीआई प्रमाणित फाजिल आम की पहली जो किस्म की पहली बार कौन से देश को गया है? तो दोस्तों जो ये फाजिल मैंगो है वेस्ट बंगाल का बाहर गया है, बहरीन गया है। कहां गया है? बहरीन गया है। अगला क्वेश्चन आ जाएगा, USA Washington dollar Joe Biden, सभी को याद है दोस्तों। यहां पर है आप लोगों का दोस्तों UAE Abu Dhabi dirham, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum prime minister के तौर पे हैं। Kenya Nairobi shilling, Uhuru Kenyatta, Bahrain Manama dinar और दोस्तों prince Salman bin Hamad Al Khalifa. Okay, इसको देख लेना, थोड़ा टाइम हो रहा है तो मैं इसको कल आपसे पूछूंगा इनके बारे में, ठीक है। कल यही आपको वन लाइनर में पूछा जाएगा। पेपर बैग डे दोस्तों कब मनाया जाता है? तो विश्व पेपर बैग डे जल्दी से बता दीजिएगा फटाफट से, ठीक है। विश्व पेपर बैग डे मैं आपको आज ही बता देता हूं, कल का जो वन लाइनर होगा वो जितनी भी पिच कल और आज में कैपिटल करेंसी कराई है उनके ऊपर होगा, उनके राष्ट्रपति उनके प्रधानमंत्री पे होगा। कल का वन लाइनर ध्यान रख लीजिएगा, अभी बता रहा हूं क्योंकि याद भी तो कराना है, ऐसे तो याद होगा नहीं। तो कल का आप, आप भी पढ़ के आइएगा और कल मैं करवाऊंगा भी, ठीक है। चलिएगा, दोस्तों 12 जुलाई है, मलाला डे 12 जुलाई है। दोस्तों मेंस सिंगल विंबलडन में किसने जीता है? मेंस सिंगल किसने जीता है? नोवाक जोकोविक ने जीता है, याद रख लीजिएगा। दोस्तों वुमेन्स सिंगल किसने जीता है? एस्ले बार्टी ऑस्ट्रेलिया वाली ने जीता है, याद रख लीजिएगा। दोस्तों यूरोपियन चैंपियनशिप 2020 किसने जीती है? तो यूरोपियन चैंपियनशिप फुटबॉल टीम, कौन सी फुटबॉल टीम है जिसने यूरोपियन चैंपियनशिप, चैंपियनशिप 2020 जीती है? जल्दी बताओ मेरे दोस्तों। इटली, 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 चार ऑप्शन मैंने आपको दे दिए, आंसर करो जल्दी से, ठीक है। तो दोस्तों फटाफट बताओ ये किसने जीती है? चार ऑप्शन आपके पास है, इटली, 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 इटली। तो यहां पर आपका आंसर है इटली। ओके दोस्तों, ऑलराउंडर महमूदुल्लाह रियाद ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है, ये कहां से बिलोंग करते हैं? तो ऑप्शन है आपके पास अफगानिस्तान, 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 अफगानिस्तान। तो चारों ऑप्शन गलत हैं आपके इस बार। ये मेरे दोस्तों आपको मिलेंगे बांग्लादेश से, ठीक है। चलिएगा तो दोस्तों ये है अफगानिस्तान, यहां की कैपिटल है काबुल, यहां की कैपिटल क्या है? काबुल। और दोस्तों अफगानी यहां की करेंसी अशरफ गनी, ठीक है। दोस्तों ये है यूनाइटेड अरब अमीरात, ये है अबू धाबी, ओके दोस्तों। और यहां पे ये है बांग्लादेश, ये है ढाका, ये है पाकिस्तान, ये है इस्लामाबाद, मुर्दाबाद, ठीक है। चलिएगा इस चीज को ध्यान रख लीजिएगा, इनका कल टेस्ट होगा, देख लेना पीडीएफ के अंदर से। दोस्तों जूनियर ग्रैंड स्लैम टाइटल जीतने वाले पहले भारतीय, जूनियर मेरे दोस्तों ग्रैंड स्लैम जीतने वाले पहले भारतीय का नाम जल्दी से बताओ। मैंने कहा था ना आप लोगों को आज कंटेंट बहुत ज्यादा है, ठीक है। आंसर कर दो फटाफट से, जल्दी से बताओ, ठीक है। तो कौन है दोस्तों? समीर ने तो इस बार जीता है, समीर वही ना गोलमाल वाला, ठीक है, समीर ने इस बार जीता है मेरे दोस्तों। यहां पे आर्यन राज ने बताया है रामानाथन, रामानाथन रमेश के पापा ने, मेरे दोस्तों रमेश के पापा ने, ये गलत है, रामानाथन आएगा यहां पे, ठीक है, रामानाथन रमेश के पापा, ओके। और दोस्तों ये आपके जो है अभी हमारे पास टाइम नहीं बचा, वरना अभी मेरे पास में 50 एमसीक्यू और थे, ठीक है। चलिएगा तो ये आपका रिवीजन चल रहा है एमसीक्यू का, जिस दिन टाइम बचेगा उस दिन ये भी करवा दूंगा। सेशन कैसा लगा जरूर बताएंगे फटाफट से। साढ़े पांच बजे आओगे तो काफी कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों। साढ़े पांच बजे आ जाया करो तो आपका टाइम भी नहीं होगा, वो टाइम आप सोने में ही निकालते हो, मैं जानता हूं। आज का होमवर्क है आप लोगों का, तो आज का होमवर्क सुन लीजिएगा दोस्तों। ये कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लिख रही है, ये आपको बतानी है कहां पर है। तो ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है 3 और 3 6 और 1 7, तो 7 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये आपने बतानी है। और दोस्तों एशियन डेवलपमेंट Bank के वाइस प्रेसिडेंट कौन है ये भी आपने बताना है। ये दो होमवर्क हैं। अभी जल्दी से साढ़े सात बजे आ जाना। आज का जो पूरे दिन का बाकी का टाइम टेबल है सुन लीजिएगा। बाकी पूरे दिन में क्या करवाने वाला हूं सुन लो।
साढ़े सात बजे, साढ़े सात बजे ऐप के ऊपर आपको करवाऊंगा क्या, मैं 30 क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाऊंगा, ध्यान से सुन लेना अभी थोड़ी देर में साढ़े सात बजे। उसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को 12 बजे, 12 बजे क्या करवाऊंगा, 12 बजे मैं आप लोगों के साथ में एक जर्नल अवेयरनेस का प्रैक्टिस सेट करवाऊंगा 40 क्वेश्चन का ऑप्शन के साथ में। दोस्तों फिर आएंगे 2 बजे, तो 2 बजे 50 क्वेश्चन तो स्टैटिक जीके के होंगे और 2 बजे आप लोगों के एक 30 किताबों का भी सेट लगवाएंगे हम, ठीक है। तो 50 क्वेश्चन वो होंगे और 30 किताबों का सेट लगाया जाएगा, ये चीज आपको ध्यान में रखना। ये 3 बजे बैच है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग जीसी टेन कोड के साथ में, यहां पर सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। ये मेरा बैच चल रहा है जिसको मैं पढ़ा रहा हूं। रात को 8 बजे गुलाम वंश के क्वेश्चन करवाऊंगा, रात को 8 बजे गुलाम वंश के क्वेश्चन कराऊंगा यहीं पर यूट्यूब पर, ठीक है। चलिएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा सारी चीजों को। थैंक यू सो मच है, लाइक शेयर सब्सक्राइब आपकी इच्छा पे है, तो ध्यान रखिएगा सारी चीजों को। जय हिंद है, जय भारत है मेरे दोस्तों। सर क्लास यूट्यूब पर ही लगेगी, विशाल यूट्यूब पर 2 क्लासेस सुबह 6 बजे और रात को 8 बजे, बाकी सब ऐप पे होती हैं, ठीक है। साढ़े सात वाला साढ़े सात ही किया है दोस्त विक्की जी, क्योंकि अभी मुझे 15 मिनट का टाइम मिल जाएगा। चलिएगा तो थैंक यू सो मच है। कल का पीडीएफ भेज देंगे पुरुषोत्तम, कल का पीडीएफ नहीं भेजा था क्या? चलो भेज देते हैं अभी, ठीक है। तो चलिएगा, टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत, ठीक है।